तो चलिए स्टूडेंट आज बात करेंगे मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास की होगी जो कि M one R five module की होगी I T tools and business system की। और ये आपकी मैराथन चलेगी कल के एग्जामिनेशन के लिए, जो भी बच्चे कल एग्जाम देने जा रहे हैं आठ तारीख से सोलह तारीख के बीच में। तो ये वीडियो एक बार ज़रूर देखी जाएगा, हंड्रेड एंड टेन परसेंट इसमें से आपके जो क्वेश्चन सेम इसी प्रकार के क्वेश्चन आपके एग्जामिनेशन में देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो ऑलरेडी यहाँ पे M one, M two, M three और एम फोर की मैराथन एक एक हमने कंप्लीट अपलोड कर दी है, जिसमें कि प्रीवियस से संबंधित जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस बनते हैं, जितने भी टाइप के क्वेश्चन बनते हैं, हर एक मॉड्यूल से हमने क्वेश्चन इसमें कवर कर दिया है। प्लस जो बच्चे वाइवा देने जा रहे हैं उनके लिए वाइवा के क्वेश्चन भी यहाँ पे प्रोवाइड करा दिए गए हैं। और कल आपके जो भी क्वेश्चन पेपर होंगे उसको आप शेयर कर सकते हैं। ये नंबर आपको अवेलेबल किया गया seven double zero seven six five nine four eight five पे आप मैसेज करके अपने क्वेश्चन शेयर कर सकते हैं, साथ ही आप कमेंट करके भी अपने क्वेश्चन शेयर कर सकते हैं। उसका सॉल्यूशंस आपको इवनिंग में देखने को मिल जाएगा M one, M two, M three, M four modules का, ठीक है। तो आज एम वन आर फाइव की जो मोस्ट इंपॉर्टेंट क्लास है अभी तक आपको नहीं प्रोवाइड की गई थी, तो ये कम्प्लीटली मैराथन होगी और इसमें हर एक लिब्रे ऑफिस का वो टॉपिक कवर इसमें किया जाएगा, ठीक है। तो कंटिन्यू देखिएगा लास्ट तक। और एम वन आर फाइव का कंप्लीट सोल्यूशन जो है यहाँ पे अवेलेबल है, नीचे प्लेलिस्ट में आ जाएगा। M one M one R five practical July दो हज़ार चौबीस, इसमें करीबन सिक्सटी सेवन वीडियोज़ हैं, ये आपके लिए काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल होंगे, ठीक है। तो इसको देख के प्रैक्टिस कर लीजिए, आपका इजीली हो जाएगा। तो चलिए देखते हैं, कंटिन्यू क्लास को कंटिन्यू करते हैं आज। चलिए चलो अब आगे देखते हैं practical किस प्रकार से करना है। और जिन बच्चों को पीडीएफ नोट परचेस करने हैं एम टू आर फाइव या फिर एम थ्री आर फाइव या फिर M four R five practical की पीडीएफ नोट्स अवेलेबल हैं, आप परचेज़ कर सकते हैं। यहाँ पे देखिए पूरी पीडीएफ अवेलेबल है, जिसमें कंप्लीट सॉल्यूशंस अवेलेबल है। आपको पीडीएफ को ओपन करना है अपने कंप्यूटर में, उन प्रोग्राम को नोट करना है, उनको रन करना है, ठीक है। इसमें कंप्लीट जितने भी क्वेश्चंस आते हैं सभी प्रकार के क्वेश्चन इसमें आपको दे दिए गए हैं विद सॉल्यूशन के साथ, जो आपके प्रीवियस ईयर्स में पूछे गए हैं। तो इसलिए आप इसको प्रैक्टिस कर सकते हैं, बिल्कुल आपके टॉपिक के अनुसार बनाई गई है। तो चलिए आप देखते हैं आपका practical. तो पहला क्वेश्चन हम आपके लिए लेके आए हैं कुछ इस प्रकार से। तो आपका लिब्रे ऑफिस में कैसे आएगा पेपर, मैंने आपको डेमो बता दिया था। तो डेमो इसी प्रकार से आता है, देखिए वहाँ पे आपकी स्क्रीन पे इस प्रकार से क्वेश्चन लिख के आएगा, ठीक है। और नीचे उसमें कुछ ऑप्शन रहेंगे। तो एम वन का जो आपका मॉड्यूल होगा कुछ इसी प्रकार से देखने को वहाँ पे मिलेगा। आपसे पूछा जाएगा, जैसे मान लीजिए एक पैराग्राफ आपको ये दे दिया गया, ठीक है, एक पैराग्राफ दे दिया गया आपको लिब्रे ऑफिस राइटर में, और इसमें नीचे कुछ ऑप्शन दे दिए जाएंगे। जैसे कि पहला ऑप्शन देखिए दिया गया है type the paragraph using Arial font, यानी कि ये जो पैराग्राफ आपको टाइप करना है, फिलहाल आपको वहाँ पे टाइप नहीं करना रहेगा, वहाँ पे आपको बना बनाया रहेगा। आपको क्या करना है, इस जो वहाँ पे टेक्स्ट आपके मान लीजिए लिख के आ रहा होगा स्क्रीन पे, या आपसे बोला जाएगा तो आप कॉपी पेस्ट करके लिख सकते हैं या फिर टाइप भी कर सकते हैं। तो वहाँ पे आपको एरियल फॉन्ट लगाना है, और जिसका कि फॉन्ट साइज फोर्टीन होगा, यानी कि ये जो टेक्स्ट रहेगा एरियल फॉन्ट पे रहेगा और इसको फोर्टीन नंबर पे आपको सेटिंग करनी है, ठीक है। उसके बाद देखिए चेंज, इसकी स्पेलिंग सही कर लेते हैं, चेंज करना है आपको, क्या करना है, change the font चेंज दी फॉन्ट आपको करना है C H A N G A, ठीक है। आपको क्या करना है, चेंज दी फॉन्ट टाइप जो आपका है वो टाइम रोमन न्यू पे करना है, उसका फॉन्ट साइज आपको जो करना है वो सोलह करना है, ठीक है। एक बार आपको ये करना है, या फिर आपसे बोल देगा हाईलाइट करना है आपको, इसमें से लिब्रे ऑफिस वर्ड लिखा हुआ है, इसको आपको बोल्ड कर देना है, ठीक है, हाईलाइट करके बोल्ड कर देना है। और कॉपी पेस्ट करना है पैराग्राफ को, और जहाँ पे लिखा गया राइटर, राइटर देखिए यहाँ पे लिखा गया लिब्रे ऑफिस राइटर, राइटर की जगह आपको कल्क लिख देना है, ठीक है। या फिर क्रिएट करना है लिस्ट, पांच नेम ऑफ प्रोग्रामिंग लैंग्वेज की लिस्ट क्रिएट करना है, या फिर अंडरलाइन करना है लिब्रे ऑफिस में टेक्स्ट को, ठीक है, जहाँ पे लिब्रे ऑफिस लिखा है उसको अंडरलाइन आपको करना है जी, जहाँ जहाँ पे इसमें लिब्रे ऑफिस दिया गया होगा, ठीक है। या फिर मेक दी फॉन्ट कलर, आपका जो पहली लाइन का कलर है उसको आपको रेड कलर में कर देना है। तो देखिए इसी प्रकार के क्वेश्चंस आपको आते हैं, ठीक है। तो ये तो एक बेसिक क्वेश्चन है, इसका हम आपको डेमोन्स्ट्रेशन करके दिखाएंगे। अगर मान लीजिए इस प्रकार का कोई भी क्वेश्चन आता है तो आप कैसे उसको डील कर सकते हैं। तो इन सभी का सोल्यूशन देखिए हमने प्लेलिस्ट में दिया हुआ है, होम बटन पे आप चले जाइएगा, यहाँ पे तो देखिएगा ही, बाकी हम यहाँ पे आपको भी करके दिखाते हैं। तो देखिए पहले तो आपका ये पैराग्राफ बोला जा रहा है, तो हम इसको पैराग्राफ को हम टाइप नहीं करेंगे, हम कॉपी करके यहाँ पे कर लेते हैं पेस्ट, ठीक है। हमने इसको यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर लिया, ठीक है, यहाँ पे आ गया परफेक्ट। अब देखिए जो जो सेटिंग्स बोली जा रही है हमको वो सेटिंग्स करते जाना है, हमारा जो है ये वर्क करने लगेगा। तो सबसे पहले हमको क्या करना है, इसमें बोला गया type a paragraph Arial font, और इसका फॉन्ट साइज हमको कर देना है कितना, 14। तो हम क्या करेंगे, सभी को सेलेक्ट करेंगे यहाँ से, या फिर कंट्रोल ए दबाएंगे तो आपका सेलेक्ट हो जाएगा। और यहाँ पे हमको जाना है एरियल फॉन्ट, तो एरियल के लिए हम टाइप करेंगे ए आर, ठीक है। तो देखिए एरियल आ जाएगा आपका, एरियल फॉन्ट को सेलेक्ट कर लिया हमने, और हमारा फॉन्ट साइज कितना बोला गया है, 14। तो हमने यहाँ पे गए, फॉन्ट को सेलेक्ट किया और यहाँ पे कर दिया 14 नंबर। देखिए आपका ये हो गया, ठीक है। एक सेटिंग आपकी हो गई। यहाँ पे आपको इजीली जितने मान लीजिए अगर 30 नंबर का है तो 5 नंबर आपको एक से एक सेटिंग से मिल जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपको देखिए क्या करना है, change the font type, font type आपको टाइम रोमन न्यू में करना है, और उसके बाद जो है फॉन्ट साइज का 16 कर देना है। तो आप तो दूसरी सेटिंग बोली जा रही है, तो आप यहाँ पे जाइएगा, दूसरी सेटिंग पे क्लिक करिएगा और यहाँ पे time Roman type T I M E लिख दीजिएगा, टाइम रोमन 9 पे आ जाएगा और इसका फॉन्ट साइज आप कर दीजिए 16। देखिए ये हो गया, ये हो गई आपकी दूसरी सेटिंग। यहाँ पे आपको 5 नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट आपसे बोला जाएगा मान लीजिए हाईलाइट करना है आपको लिब्रे ऑफिस वर्ड को और इसको बोल्ड भी करना है। तो देखिए इसको करने के बहुत से तरीके हैं। मान लीजिए लिब्रे ऑफिस आपके दस से बीस बार दिया तो आप एक एक को सेलेक्ट करके करेंगे, ऐसे भी कर सकते हैं। लेकिन इसका दूसरा तरीका भी आप लिब्रे ऑफिस वर्ड को कॉपी कर लीजिए और कंट्रोल एच दबा दीजिए, ठीक है। तो फाइंड एंड रिप्लेस का ऑप्शन आ जाएगा, ठीक है। तो हमको क्या करना है, रिप्लेस क्या करना है, हमने फाइंड किया लिब्रे ऑफिस को और इसको रिप्लेस कर देना है। यहाँ पे क्लिक करेंगे और इसी में देखिए आता है यहाँ पे अगर हम देखें फॉर्मेट का, ठीक है। तो देखिए सिंपल सा आप यहाँ से कर सकते हैं। मान लीजिए रिप्लेस वाले से ना होता है तो आप सिंपल सा इसको सिलेक्ट करिए और लिब्रे ऑफिस जहाँ जहाँ लिखा हुआ है आप वहाँ पे जाके फटाफट उसको आप बोल्ड कर दीजिए, ठीक है। तो आपको क्या करना है, लिब्रे ऑफिस वर्ड जहाँ जहाँ लिखे हुए हैं आपको बोल्ड कर देना है, ठीक है। मुश्किल से तीन या चार बार ही वर्ड आपके दिए होते हैं। मान लीजिए अगर वाला फंक्शन आपसे काम नहीं कर रहा है, सेटिंग कभी कभार नहीं काम करती है, तो आप उसको इग्नोर करें और फटाफट जहाँ पे लिब्रे ऑफिस के वर्ड दिए गए हैं उसको जाके आप बोल्ड कर दीजिए, ठीक है। मुश्किल से चार या पाँच ही वर्ड मिलेंगे और कोई ज़रूरी नहीं कि लिब्रे ऑफिस का वर्ड ही मिले, वहाँ पे कोई और पैराग्राफ हो सकता है। ये एग्जाम्पल के तौर पर हम आपको बता रहे हैं, ठीक है। तो ये हो गया आपका एग्जाम्पल नंबर तीन, बोल्ड आपने कर दिया। उसके बाद देखिए कॉपी एंड पेस्ट करना है पैराग्राफ, जहाँ पे लिब्रे ऑफिस राइटर लिखा हुआ है वहाँ पे हमको कर देना है कल्क में कन्वर्ट, ठीक है। तो हम चलिए इसको कल्क को कर लेते हैं कॉपी और यहाँ पे चलते हैं जहाँ जहाँ पे देखिए लिब्रे ऑफिस राइटर लिखा हुआ है, ठीक है। बोला गया कॉपी एंड पेस्ट करना है, रिप्लेस करना है लिब्रे ऑफिस राइटर को कल्क में आपको मान लीजिए कन्वर्ट करने को बोला गया है। तो हम क्या करेंगे, राइटर को सेलेक्ट करेंगे, ठीक है, और इसी पे सेलेक्ट रहने देंगे, कंट्रोल एस दबा देंगे, ठीक है। और यहाँ पे टाइप कर देंगे सी ए एल सी, कल्क हम टाइप कर देंगे और यहाँ पे क्या करेंगे, रिप्लेस पे क्लिक करेंगे। तो देखिए रिप्लेस पे जैसे आप क्लिक करेंगे, पहले तो उसका फॉर्मेट हटा देते हैं, ठीक है, और राइटर को हम यहाँ पे सेलेक्ट कर रहे हैं और रिप्लेस ऑल पे देखिए हम क्लिक कर देंगे। जैसे आप रिप्लेस ऑल पे क्लिक करेंगे देखिए सारे कन्वर्ट हो जाएंगे, ठीक है। और देखिए हमने बोर्ड पे भी क्लिक किया था, देखिए बोर्ड भी आपका हो गया, ठीक है। तो आप बोर्ड वाला भी देख लीजिए, फिर से मैं बता देता हूँ। जैसे कि लिब्रे ऑफिस से आपका लिखा हुआ है, ठीक है। लिब्रे ऑफिस को आपको बोल्ड करना है और बहुत सारे आपके फॉन्ट दिए गए हैं, तो आप इसको कैसे हटा सकते हैं, हमने इस पर क्लिक किया, ठीक है, और यहाँ पे हमने लिखा लिब्रे ऑफिस और हम इसका बोर्ड मान लीजिए हटाना चाहते हैं तो हम कर देंगे नो फॉर्मेट पे क्लिक और रिप्लेस ऑल, ठीक है। तो जहाँ जहाँ लिब्रे ऑफिस आपका होगा वो आपका हट जाएगा, ठीक है। तो चलिए मैं आपको फिर से दिखा देता हूँ। देखिए हमने सारे इटैलिक कर दिए हैं। अब मान लीजिए आपको इसको नॉर्मल फॉन्ट में लाना है तो हम क्या करेंगे, इसको कॉपी करेंगे, कंट्रोल एच दबाएंगे, ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा और यहाँ पे पेस्ट कर देंगे, ठीक है। तो जैसे हम पेस्ट करेंगे कंट्रोल we से, उसके बाद अभी देखिए ये यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है इटैलिक में और बोल्ड भी दिखाई दे रहा है। हम इसका दोनों फॉर्मेट चेंज कर सकते हैं। फॉर्मेट पे आप जाइएगा और यहाँ पे स्टाइल पे रेगुलर पे क्लिक कर दीजिएगा, ठीक है, ओके कर देंगे और रिप्लेस ऑल, तो रिप्लेस ऑल कर देंगे, देखिए सारा बोर्ड हट जाएगा, ठीक है। उसके साथ अगर हमको इसी पे और भी कुछ करना है तो आप यहीं पे जाके चेंज कर सकते हैं, ठीक है। तो क्वेश्चन में आपका क्या कह रहा था, सिंपल सा कॉपी पेस्ट करना था और रिप्लेस करना था कल्क में, तो हमने देखिए यहाँ पे कल्क में रिप्लेस कर दिया, ये आपका कन्वर्ट हो गया, ठीक है।
उसके बाद हमसे बोला जा रहा है create list the five name of the programming language. तो आप नीचे आ जाइएगा यहाँ पे और यहाँ पे आप आके आपको लिस्ट क्रिएट करनी है तो देखिए लिस्ट के लिए यहाँ पे ऑप्शन दिया गया है, ठीक है। या तो बुलेट लगा सकते हैं या फिर नंबरिंग कर सकते हैं। तो नंबरिंग मान लीजिए हम कर देते हैं, तो आप लिख दीजिएगा यहाँ पे पहली प्रोग्रामिंग लैंग्वेज हमने मान लीजिए एच टी एम एल लिख दी, फिर हमने लिख दी सी एस एस, फिर आपने मान लीजिए लिख दी पाइथन, ठीक है, मान लीजिए फिर आपने लिख दी यहाँ पे Java, S C R I P T JavaScript, और उसके बाद आप लिख सकते हैं जैसे कि इसमें सी लैंग्वेज, ठीक है। जो भी आपको नाम याद आए वहाँ पे आप इस प्रकार से लिस्ट को क्रिएट कर सकते हैं। अब लिस्ट में आपसे बोला जा सकता है नंबर लिस्ट, बुलेट लिस्ट, ठीक है, या अल्फ़ाबेट या रोमन नंबर, तो वो आपसे जैसा वहाँ पे बोला जाए उसके अनुसार आपको कन्वर्ट करना है, ठीक है। तो लिस्ट यहाँ पे सब दी गई है, एरो बोला जाए एरो बनाइए, जैसे आपसे बोला जाए वैसे आपको देखिए कन्वर्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो ये आपको के लिस्ट करने, क्रिएट करने का तरीका है, ठीक है। और इतना ही आपको वहाँ पे करके आना, नंबर आपको ईजिली मिल जाएगा। और उसके बाद मान लीजिए अंडरलाइन करना है लिब्रे ऑफिस में, तो अंडरलाइन करना है सिंपल सा, देखिए क्या कर लीजिए आप लिब्रे ऑफिस जो है इसको सेलेक्ट कर लीजिए, यहाँ से कॉपी कर लीजिए, कंट्रोल एस दबाइए, यहाँ पे पेस्ट कर दीजिए और यहाँ पे भी पेस्ट कर दीजिए, ठीक है। उसके बाद आप जाइए फॉर्मेट में, फॉर्मेट में जाइए रेगुलर वाले में, और यहाँ पे अंडरलाइन का देखिए ऑप्शन नहीं शो हो रहा है, ठीक है। साइज में हाँ अंडरलाइन देखिए ऑप्शन नहीं शो हो रहा है, ठीक है। तो अंडरलाइन आपको जो है वो एक एक उस पर करना पड़ेगा क्योंकि इसमें अंडरलाइन का ऑप्शन नहीं आ रहा। तो आप सिंपल सा लिब्रे ऑफिस को सिलेक्ट करिए और यहाँ पे इसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल you, आपको यहाँ पे जाकर जितने भी लिब्रे ऑफिस दिए गए हैं अंडरलाइन और बोल्ड आपको यहाँ पे करते चले जाना है, ठीक है। तो इस प्रकार से अंडरलाइन आप कर सकते हैं। उसके बाद बोला make the font colour first line आपको रेड कलर करनी है। तो आपने क्या किया, पहले पैराग्राफ पे गए, इसको सेलेक्ट किया और यहाँ पे आपका देखिए कलर रहते हैं, इस पर आप क्लिक करेंगे तो इसका कलर आपका रेड हो जाएगा, ठीक है। ये आपका देखिए बैकग्राउंड कलर लग गया, ठीक है। तो ये बैकग्राउंड कलर है, टेक्स्ट कलर के लिए आपको इसमें जाना है जो कि फॉन्ट कलर है आपका। ये फॉन्ट अब आप देखिए रेड हो गया और अब आप इसको जब सेलेक्ट करेंगे पूरा और इसको कर दीजिएगा वाइट, तो नो फिल कर दीजिएगा, ठीक है, आपका ये रेड कलर का हो जाएगा। तो यही इसी प्रकार के देखिए क्वेश्चंस आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। बस आपका जो सेटिंग्स हैं वो आपकी चेंज हो सकती हैं, जैसे कि यहाँ पे ये सेटिंग्स दी गई हैं। तो नेक्स्ट में आपका मान लीजिए पूछ लेगा इसी में, जैसे कि मान लीजिए आपसे लिस्ट क्रिएट करा लिया, ठीक है, वाटर मार्क आपसे बोल दिया वाटर मार्क लगाइए, ठीक है, या फिर मेल मर्ज से आपको चार से पाँच लोगों को मेल भेजने के लिए पूछ लेगा। अधिकतर केसेस में इसी प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। या आपसे कोई लेटर टाइप करवा देगा, ठीक है, या फिर आपसे कोई बैनर बनवा देगा, इस प्रकार से टेम्पलेट बनवाने के लिए बोल देगा, विजिटिंग कार्ड बनाने के, बिजनेस कार्ड बनाने के लिए बोल देगा। तो इस प्रकार के क्वेश्चंस आपके एम वन आर फाइव से अधिकतर पूछे गए हैं और पूछे जाते हैं। या आईडी कार्ड बनाने को बोल देगा, स्टूडेंट के आईडी कार्ड बनाइए। तो देखिए सब कुछ संभव है इसमें, बहुत ही सिंपल सा practical है। आने वाली वीडियोस में आपको बताते रहेंगे। और इसी में आपसे पूछ लेगा जैसे कि इसकी जो मार्जिन होती है वो मार्जिन भी इसमें सेट करनी आपको आनी चाहिए, ठीक है। तो उसके लिए देखिए सारे ऑप्शन इसमें अवेलेबल हैं, ठीक है। आने वाले वीडियोस में हम आपको बताते रहेंगे क्योंकि एक ही वीडियो में संभव नहीं है सब कुछ बताना। इसी में आपसे बोल देगा यहाँ पे आपको वाटर मार्क लगाना है, ठीक है, वाटर मार्क हो गया। उसके बाद आपसे बोल देगा हेडर और फुटर लगाइए, उसमें टाइम और डेट लगाइए, ठीक है। और शेप लगाना है तो यहाँ पे मान लीजिए आपने इस प्रकार से शेप लगा दिया है, देखिए, ठीक है, इस प्रकार से शेप लगा सकते हैं। तो देखिए सारे ऑप्शन इसमें दिए रहते हैं, आपको जो है इसको यूज़ करना आना चाहिए और सिंपल सा आप बना सकते हैं। और मैं आपको बताता भी रहूँगा, जितने भी क्वेश्चन हमारे पास आते जाएंगे नए नए क्वेश्चन आपको हम बताते रहेंगे, ठीक है। और यहाँ पे जैसे हेडर फुटर लगाना है तो नीचे आप यहाँ पे चले जाइए और यहाँ पे क्लिक करके आप लिख सकते हैं। मान लीजिए आपसे बोला जाए, या फिर यहाँ पे इंसर्ट पे जाके क्लिक करके पेज नंबर आपसे बोला जाए तो पेज नंबर लगा दीजिए, जहाँ पे कर्सर रहेगा वहीं से नंबर स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको जो है देखनी पड़ेंगी। तो इजी है, बहुत ही सिंपल सा practical है। इसी प्रकार के क्वेश्चन आते हैं, आपको सॉफ्टवेयर दिया जाएगा, आपको ऑपरेट करना आना चाहिए बस। उसके लिए आप अपने पीसी लैपटॉप में लिब्रे ऑफिस को डाउनलोड कर लें, जो कि फ्री ऑफ कॉस्ट है, गूगल से मिल जाएगा। और ये मेन्यूज़ पे आपको प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। सिंपल सिंपल से आपके क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो एक practical मैंने आपको आज करके बता दिया है, जो कि पैराग्राफ का है, और फॉन्ट चेंज करना, अंडरलाइन, इटैलिक करना, पैराग्राफ बदलना, ठीक है। अब इसी में बहुत सारा देखिए क्वेश्चन बन सकता है। इसी में मान लीजिए आपसे बोला जाएगा कि सेकंड पैराग्राफ को जो है आपको बोल्ड करना है या इटैलिक करना है या अंडरलाइन करना है, ठीक है, या उसके पीछे कलर आपको लगाना है तो इस प्रकार से कलर लगा दीजिए। तो जैसा आपसे बोला जाए, या कोई एक बड़ी हेडिंग बनानी है लिब्रे ऑफिस जहाँ ये पहला वाला लिखा हुआ है, इसकी बड़ी हेडिंग करनी है तो आप इसको बड़ा कर दीजिए, यहाँ से फॉन्ट साइज बड़ा कर देंगे तो इस प्रकार से इसकी बड़ी हेडिंग बन जाएगी, ठीक है। तो जैसा क्वेश्चन में आपसे पूछा जा रहा है वैसे बना दीजिए। और भी देखिए इसमें ऑप्शंस होते हैं, जैसे कि हेडिंग्स के ऑप्शन होते हैं। यहाँ पे मान लीजिए कोई हेडिंग बनाने को बोला जाए आपसे तो आप हेडिंग बना सकते हैं, ठीक है। उसकी शॉर्टकट की भी होती है कंट्रोल। और हाँ, एक क्वेश्चन और आता है, जैसे कि आपका ये देखिए शेपिंग करना है, ठीक है। तो लेफ़्ट राइट या कैसे आपको शेप करना है, शेपिंग करनी है, वो आपसे पूछा जाता है, ठीक है। तो ये देखिए पेज नंबर आपका ऊपर नीचे जैसे सेट सेट करना होता है, वो चीज़ें भी आप इसमें कर सकते हैं, ठीक है। जैसा आपसे बोला जाता है कि ये आपका बीच में सेंटर में आ जाएगा, ठीक है।
तो ये सब सेटिंग्स आपसे करवाई जाती हैं, क्वेश्चन में आपसे पूछी जाती हैं, तो आगे वीडियोस में आपको देखने को मिलेगी। तो आशा करते हैं आज की जो क्लास है वो आपको समझ में आ गई होगी और आप इसको प्रैक्टिस करके देखेंगे अपने पीसी लैपटॉप में, इसी प्रकार क्वेश्चन आपको मिलेंगे। तो चलिए स्टूडेंट आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर टू देखते हैं। इसे मैं आपके लिए हम लेके आए, जैसे कि बोला जा रहा है make the M S Word, आपको एक वर्ड दिया गया जो, जो कि लिखा है, देखिए डबल इन्वर्टेड कॉमा में नाइलेट लिखा हुआ है, और as the water mark of the document, यानी कि आप जो document M S sorry M S कह रहा हूँ मैं, लिब्रे ऑफिस राइटर पे जो आपको बनाना है, नाइलेट नाम का एक वाटर मार्क आपको डॉक्यूमेंट बनाना है। तो देखिए कैसे आप बनाएंगे, बहुत ही सिंपल सा इसका तरीका है। आपको जाना है अपने सॉफ्टवेयर पे, आपको वहाँ पे कंप्यूटर पे ये पूरा सॉफ्टवेयर इस प्रकार से दिखाई देगा, ठीक है। इसको आपको करना है फॉर्मेट मेनू पे जाना है, यहाँ पे आपको एक ऑप्शन मिलेगा वाटर मार्क, ठीक है। तो जो वाटर मार्क का ऑप्शन मिलेगा इसको आपको सेलेक्ट करना है और यहाँ पे आता है टेक्स्ट का ऑप्शन। तो जैसा कि वहाँ पे बोला गया हो, जैसे कि मान लीजिए आपसे बोला गया हो कि आपको जो वाटर मार्क लगाना है वो हमारा कैपिटल लेटर में होना चाहिए, ठीक है। सारे वर्ड जो हैं वो कैपिटल लेटर में होना चाहिए, एक आपसे ये बोला जा सकता है। नंबर टू आपसे क्या कंडीशन रख दी जा सकती है कि आपका जो फॉन्ट है वो फॉन्ट या तो एरियल होना चाहिए, ठीक है, और एरियल एरियल में बोल्ड होना चाहिए, ठीक है, या फिर आपसे बोल सकता है रोमन में होना चाहिए या फिर टाइम रोमन नाव में होना चाहिए, मतलब फॉन्ट का कोई भी एक नाम आपसे दे सकता है। उसके बाद आपसे बोल सकता है एंगल, नंबर तीन पे आपसे बोल सकता है कि जो आप वाटर मार्क लगा रहे हैं उसका एंगल कितना है। तो मान लीजिए एंगल में उसने दे दिया आपको 45 डिग्री, ठीक है, या फिर 90 डिग्री या फिर 180 डिग्री, तो इस प्रकार से आपको एंगल दे देगा, ठीक है, तीसरे ऑप्शन एंगल पे। उसके बाद है हमारे पास ट्रांसपेरेंसी। ट्रांसपेरेंसी आपको दे सकता है दस परसेंट आपको करनी है मान लीजिए, या बीस परसेंट करनी है, या फिफ्टी परसेंट करनी है। उसके बाद आपको ऑप्शन दे सकता है कि आपको वाटर मार्क जो आप लगा रहे हैं उसका कलर क्या रहने वाला है, ठीक है। तो उसमें आपको बोल सकता है आपको ब्लैक करना है, ब्लू करना है, येलो करना है या वाइट करना है, ठीक है। तो ये सारी सेटिंग्स आपसे पूछी जा सकती हैं। तो मैं एक आपको बना के दिखाते हैं, उसके बाद आप अपने कंप्यूटर पे बनाने की कोशिश करिएगा और इसको प्लीज़ प्रैक्टिस ज़रूर करिएगा। मान लीजिए आप नकल के लिए पैसे भी देते हैं तो करना तो आपको ही पड़ेगा, वहाँ पे आपको कोई करके नहीं बताएगा। तो इससे अच्छा है कि आपको हाथ से चलाना ज़रूर आना चाहिए, तो उसको ज़रूर सीखें। तो यहाँ पे आपको जैसे मान लीजिए आपको वर्ड मिला है नाइलेट, हमने लिखा है नाइलेट, ठीक है, और फॉन्ट हम इसमें चेंज कर लेते हैं। मान लीजिए कोई भी हमने इसमें फॉन्ट लगा दिया, तो मान लीजिए हम एरियल को ही लगा देते हैं, एरियल ए आर आई, ठीक है। अब एरियल में देखिए बहुत सारे फॉन्ट होते हैं, तो कोई सा भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, सपोर्ट सारे करेंगे। हमने मारी एरियल का फॉन्ट लगा दिया, ठीक है। और एंगल हमने इसका अभी 45 रखते हैं, फिर हम आगे भी दिखा देंगे आपको। और ट्रांसपेरेंसी अभी हम 50 रखते हैं। कलर जो इसका हमें वो ब्लैक कर लेते हैं, ठीक है। और ओके पे क्लिक करेंगे, जैसे आप क्लिक करेंगे आपके सामने देखिए वाटर मार्क बन के आ जाएगा। नालेट नाम से हमने बनाया था, ठीक है। अब हम इसमें कुछ बदलाव करना चाहते हैं या फिर कुछ और क्वेश्चन मान लीजिए हो सकता है, तो हमने एग्जाम्पल के तौर पे आपको बताया। तो आप वाटर मार्क पे जाइए। अब आपसे बोला जा रहा है मान लीजिए इसका जो कलर है हमको रेड करना है, हमने रेड कर दिया। इसका एंगल जो है हमसे 90 बोला गया, हमने 90 कर दिया। और ट्रांसपेरेंसी इसकी जो है हमसे बोली गई मान लीजिए कि कर दीजिए 30%, तो हमने देखिए 30% कर दिया और ओके कर दिया। तो देखिए ना इस प्रकार से ये 90 डिग्री एंगल पे आपका घूम जाएगा, ठीक है। और इसमें एंगल बोला जाए एकदम स्ट्रेट करना है, 0 डिग्री पे करना है, ठीक है। तो फिर वाटर मार्क पे जाइए, जो 90 डिग्री लगा है 45 से 0 पे ले आइए। और ट्रांसपेरेंसी मान लीजिए इसकी और बढ़ानी है, 50 से ज़्यादा करनी है, तो मान लीजिए हमने 60 कर ली और कलर मान लीजिए हमने इसका ग्रीन कर दिया, ओके कर दीजिए। तो देखिए इस प्रकार से ये 0 डिग्री एंगल पे आपका वाटर मार्क लग जाएगा। अब आप इसमें कुछ भी टाइप करेंगे तो इस प्रकार से देखिए टाइप भी होगा और बाकी आपका जो है वो नीचे आपका इसके ऊपर भी आप अगर ले आएंगे माउस को, देखिए इसके ऊपर भी टाइप होगा, ठीक है, क्योंकि वो वाटर मार्क है आपका, ठीक है, इस प्रकार से। तो ये आपको एक करना रहता है। वाटर मार्क का जो क्वेश्चन है 30 से 35 नंबर का आपको देखने को मिल सकता है, ठीक है, हो सकता है 40 में मिल जाए, तो इसको आपको लगाना सीखना है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। समझ में आ गया। तो ये है आपका वाटर मार्क का, सिंपल सा है, इसमें आपको कुछ नहीं करना है, वाटर मार्क का ऑप्शन को सिलेक्ट करना है बस। इसमें ये 4-5 सेटिंग्स हैं, ये आपसे पूछी जाती हैं। आगे चलते हैं। आगे जो इसमें आपसे क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मैं नई फाइल को ओपन कर लेता हूँ। अब इसमें आपसे एक क्वेश्चन पूछा जा सकता है, मान लीजिए कि ए, कोई आपसे ए, स्कूल की आईडी बनानी है या बिजनेस कार्ड बनाना है इस प्रकार। तो मान लीजिए हम स्टूडेंट की एक आईडी बनाते हैं, तो कैसे आप इसमें स्टूडेंट की आईडी बना सकते हैं। बहुत ही सिंपल सा तरीका है। यहाँ पे देखिए शेप आपके दिए गए होते हैं, तो आपको यहाँ से ले लेना है कोई शेप। तो हमने मान लीजिए यहाँ से रेक्टेंगल को सिलेक्ट कर लिया और यहाँ पे हमने इस प्रकार से इसको ड्रैग कर दिया। अब इसको ड्रैग करने के बाद आपको माउस नहीं दबाना है, आपको स्केप दबाना है। स्केप दबाएंगे तो ये हट जाएगा, ठीक है। अब इसको सेलेक्ट करके यहाँ से आप इसकी जो है ट्रांसपेरेंसी है वो कम ज़्यादा कर सकते हैं इस प्रकार से, ठीक है। या इसके अंदर जो कलर है आप कलर फिल कर सकते हैं या ग्रेडियंट लगा सकते हैं। तो मान लीजिए हम इसके अंदर कोई कलर दे देते हैं सॉफ्ट सा, तो हमने ये कलर इसके अंदर दे दिया, या कोई भी कलर आप दे सकते हैं ग्रीन इस प्रकार से। मान लीजिए कोई कलर हमने दे दिया। अब इसका देखिए बॉर्डर वगैरह है, लाइंस वगैरह है, सारे ऑप्शन देखिए यहाँ पे अवेलेबल होते हैं, ठीक है। इस प्रकार से जो जो आपसे बोला जाए वही आपको करना है, ठीक है। इसका ट्रांसपेरेंसी देखिए बॉर्डर का हट जाएगा और डार्क कर देंगे तो और डार्क हो जाएगा।
उसके बाद इसके जो कॉर्नर है राउंडेड चाहिए हमें, कैसे चाहिए वो सारे आप कर सकते हैं, फ्लैट चाहिए, राउंड चाहिए, वो जैसा आपसे बोला जाए उसमें, ठीक है। बाकी यहाँ पे इफेक्ट भी बहुत सारे ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं। उसके बाद विड्थ मिल जाएगी आपको, मोटा करना है इसका विड्थ तो आप मोटा कर सकते हैं इस प्रकार से, ठीक है। और लाइन अगर चेंज करनी है तो लाइन इस प्रकार से। और ये देखिए ब्लू कलर का लगा है लाइन, हम इसको लाइन जो है करना चाहते हैं ब्लैक, हम देखिए ब्लैक हो जाएगा, ठीक है, इस प्रकार से। विड्थ हम थोड़ी सी कम कर लेते हैं इस प्रकार से। अब इसके अंदर मान लीजिए आपको कुछ लिखना है तो आपको डबल क्लिक यहीं पे कर देना है। जैसे आप डबल क्लिक करेंगे तो यहाँ पे नाम आ जाएगा टाइप करने के लिए, ठीक है। तो आपको लिखना है स्टूडेंट नेम, ठीक है, स्टूडेंट आपने लिख दिया। आ, उसके बाद आपको लिखना है रोल नंबर, अभी हम जूम करके आपको दिखा देंगे। और क्लास, ठीक है, मोबाइल नंबर और आपका एड्रेस, इस प्रकार से आप लिख सकते हैं। और सबसे ऊपर यहाँ पे आप लिख सकते हैं, अगर यहाँ पे देखिए नहीं आ रहा है तो आप यहाँ पे देखिए राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पे भी और ऑप्शन आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो अगर आपके लिए मान लीजिए इसमें शो नहीं कर रहा है तो यहाँ से भी आप ऐड टू टेक्स्ट बॉक्स पर क्लिक करके यहाँ पे टेक्स्ट भी आप ऐड करा सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम इसको जो है जूम कर लेते हैं, सभी को सेलेक्ट करते हैं यहाँ से, और यहाँ पे जाएंगे, इसका फॉन्ट साइज हम चेंज कर देंगे। तो हमने मान लीजिए कर दिया 26 या फिर हमने कर दिया 22, तो इस प्रकार से देखिए आएगा। और सभी को हम सेलेक्ट करेंगे और इसका जो देखिए बीच में कर सकते हैं, साइड में कर सकते हैं, जहाँ भी चाहे वहाँ कर सकते हैं। तो हमने जैसे मान लीजिए यहाँ पे लिख दिया राज कुमार, ठीक है, इस प्रकार से नाम लिख दिया और इसका रोल नंबर लिख दिया 1 2 3 4 5, ठीक है, इस प्रकार से। और क्लास हमने लिख दिया मान लीजिए ट्वेल्थ ए, और आपका जो इसमें मोबाइल नंबर है वो हमने कुछ इस प्रकार से दे दिया। उसके बाद एड्रेस है तो हमने इसमें दे दिया मान लीजिए न्यू दिल्ली, ठीक है, इस प्रकार से आपने इसमें दे दिया। और ऊपर यहाँ पे हेडिंग में आप डाल सकते हैं, जैसे कि मैं अगर आपको देना चाहूँ तो हाँ, इसके लिए आपको सेंटर पे आना पड़ेगा यहाँ पे, या एक लाइन और आप ऊपर कर लीजिए इसको, ठीक है, यहाँ पे लाके और यहाँ पे लिख दीजिए स्टूडेंट आईडी, क्या लिख दीजिएगा, स्टूडेंट स्टूडेंट आईडी कार्ड, इस प्रकार से आपको लिख देना है, ठीक है। इसको यहाँ पे कर दीजिए सेंटर में स्टूडेंट आईडी कार्ड, इसको सेलेक्ट कर लीजिएगा और इसको बोल्ड कर लीजिएगा थोड़ा सा। और इसमें अगर आप कलर वगैरह देना चाहें तो वो आप अपने अनुसार कोई भी कलर वगैरह दे सकते हैं, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। इसके पीछे भी आप कलर दे सकते हैं। अब ये जो आपने नाम वगैरह दिया है इसको यहाँ पर क्लिक करके थोड़ा सा ऊपर नीचे कर लीजिए तो आपका सेट हो जाएगा। इसमें आप जो है राइट क्लिक करके इसका जो नाम देखिए डिक्शनरी में ऐड कर दीजिए, बस इतना आपको करना है। और आपसे बोला जाए यहाँ पे स्कूल का लोगो लगाइए या फिर कोई बच्चे की फ़ोटो लगानी है, स्टूडेंट आईडी की फ़ोटो लगानी है, तो आप लोग चले जाएगा इंसर्ट मेनू में यहाँ से आप अपना इमेज ऐड करा सकते हैं, या फिर अगर इसमें अवेलेबल नहीं है तो देखिए इसमें ऑप्शन होता है गैलरी का भी, आप यहाँ से गैलरी से भी जो है काफ़ी चीज़ें निकाल सकते हैं, ठीक है। तो मैं अगर आपको दिखाना चाहूँ, इसमें जो ऑप्शंस अवेलेबल हैं कुछ इस प्रकार से आपके शेप्स रहते हैं। तो इसमें फ़िलहाल इसमें थोड़े से कम ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं, हाँ, लेकिन एम एस ऑफिस वगैरह में आपको काफ़ी ज़्यादा जो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, ठीक है। तो हाँ, जैसे कि ये है, देखिए आप ये स्टूडेंट आईडी है, इसको आप जो उठा के यहाँ पे लगा दीजिए, ठीक है। ये देखिए, क्योंकि ये इससे मैच करेगी, प्रोफाइल फ़ोटो टाइप की है ये आपकी। फिलहाल इसमें देखिए एक भी स्टूडेंट की फ़ोटो दी नहीं गई है, ठीक है। तो हो सकता है कि वहाँ पे आपको इंटरनेट मिल जाए तो वहाँ से आप इंटरनेट लगा दीजिए, या फिर इस स्माइली भी लगा सकते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे हमने ये आपको यहाँ पे लगा दी, मान लीजिए, ठीक है। ये मान लीजिए स्टूडेंट है, तो इस प्रकार से देखिए आपकी स्टूडेंट आईडी बन के तैयार हो जाएगी। इसके आपको ईजिली बीस से तीस नंबर मिल जाएंगे। तो इसी प्रकार के क्वेश्चन आते हैं। बिजनेस आईडी कार्ड हो गया आपका, ग्रीटिंग कार्ड हो गया, या फिर फिर आपको फिर लेटर टाइप्स करने हैं। तो इस प्रकार से जितना स्टाइलिश आप चाहें उतना स्टाइलिश बना सकते हैं, या कोई ऑफर पैम्पलेट है तो ऑफर पैम्पलेट बना सकते हैं। तो ऐसे क्वेश्चन आपको मिलेंगे, हल्के क्वेश्चन रहते हैं, सिंपल सा आपको वहाँ practical करना है। इसको आपको वहाँ पे कॉपी पे नहीं करके दिखाना है, इसमें कोई स्टेप मार्किंग नहीं होती है। हाँ, जैसा बोला जाए वैसा आप बना दीजिए, जो जो टूल्स उसमें बोला जाए, जैसे कि स्क्वायर का यूज़ करना है तो स्क्वायर का यूज़ करें, ठीक है। इक्लिप्स का बोला है तो इसकी इक्लिप्स यूज़ करें, सर्कल बोला जाए तो सर्कल का यूज़ करें। जो आपसे बोला जाए आप उतना ही इसमें यूज़ करें तो आपके लिए ईजी हो जाएगा। समझ में आ गया? इसको आप डेके डेकोरेशन इस प्रकार से भी कर सकते हैं। तो जैसा जैसा आप बनाना चाहें वैसा बन जाएगा। बहुत ही ईजी है, सिंपल सा है, इसमें कोई कठिन काम नहीं है। सभी बच्चे इसको ईजिली कर सकते हैं। बस हाँ, बशर्ते आपको जो है इसकी प्रैक्टिस थोड़ी सी करके जानी है। तो जैसे आप करके जाएंगे तो उतना अच्छा ही आपका ये बन जाएगा। तो आशा करते हैं आज आज की जो क्लास है वो आपको समझ में आ गई होगी। तीन practical हमने आपको इसमें समझाए हैं। एक आपका जो है लेटर पे बताया, यानी कि आपका पैराग्राफ को चेंज करना। दूसरा हमने आपको बताया इसमें कैसे आप क्रिएट कर सकते हैं वाटर मार्क, और तीसरा practical हमने आपको इसमें समझाया कैसे आपको स्टूडेंट आईडी इसमें क्रिएट कर सकते हैं शेप की मदद से, जो कि पूछा जाता है। तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, चैनल पर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इसी प्रकार से हम सभी मॉड्यूल की क्लासेस आपको प्रोवाइड करते रहेंगे। अभी तो आपके लिब्रे ऑफिस कल के क्वेश्चन हैं, आपके इम्प्रेस के क्वेश्चन हैं, तो इसी प्रकार से ये क्लास आगे चलती रहेगी। ये सभी वीडियो बहुत हेल्पफुल हैं, इसमें प्रीवियस ईयर्स के सारे क्वेश्चन सॉल्व करवाए गए हैं, उसके कोडिंग भी है, आप वहां से भी नोट कर सकते हैं। तो M one, M two, M three, M four, देखिए यहाँ पे सभी के practical अवेलेबल हैं। ये एम थ्री का है, ये एम फोर का है, ये एम टू का है और ये एम वन का है, ठीक है। तो इसको बिल्कुल देखना ना भूलें, इसको अपने मोबाइल, पीसी, लैपटॉप में सेव कर लीजिए, फटाफट देखना स्टार्ट कर दीजिए। हाँ, जिनको दिक्कत होती है तो वो कोड परचेज़ करना चाहते हैं, यानी कि practical पीडीएफ, तो आप इस नंबर पर मैसेज करके आप जो है M one, M two, M three, M four के practical कोर्स परचेज़ कर सकते हैं और उससे तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए देखते हैं आज के जो हम क्वेश्चन आपके लिए लेके आए हैं कुछ इस प्रकार से हैं।
और उससे पहले हम आपको बता देते हैं, आपका जो M one, M two, M three का पेपर होगा, डेमो तो मैंने आपको बताया था, कुछ इस प्रकार से आपको स्क्रीन वहाँ पे देखने को मिलेगी। और यहाँ पे आपके लिब्रे ऑफिस का देखिए जो भी सॉफ्टवेयर होगा वो यहाँ पे आपको दिखाई देगा, सिर्फ आपको उसमें सेटिंग्स वगैरह करनी है, ठीक है। तो हम आज का जो क्वेश्चन है कुछ इस प्रकार से, देखिए यहाँ पे एक पैराग्राफ दिया गया है, ठीक है। जैसे मान लीजिए आपको ये एक पैराग्राफ दे दिया जाएगा और नीचे देखिए कुछ इसमें सेटिंग्स दी गई हैं, A B C D E F तक दी गई हैं, ये सेटिंग्स आपको करनी है, ठीक है। और इन सेटिंग्स करने के आपको जो है 30 से 35 नंबर या 40 नंबर के क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले आपको देखिए सॉफ्टवेयर वहाँ पे ओपन नहीं करना है, आपको सिर्फ वहाँ पे लॉगिन करेंगे तो आपको ये सॉफ्टवेयर वहाँ पे दिखाई देगा स्क्रीन पे, ठीक है। तो हम यहाँ पे अपने सॉफ्टवेयर को ओपन करते हैं। सबसे पहले हम क्या करेंगे, वो टेक्स्ट जो है हमने यहाँ पे पेस्ट कर दिया, जो टेक्स्ट वहाँ पे लिखा था वो हमने यहाँ पे ये पेस्ट कर दिया, कुछ इस प्रकार से देखिए आपका टेक्स्ट आ गया, ठीक है। अब इसमें टेक्स्ट या तो आप बाद में भी लिख सकते हैं, ठीक है, या फिर इसको पहले कर सकते हैं। तो पहले जो है अगर हम टेक्स्ट ना लिखें तो भी दिक्कत होगी, ठीक है। और देखिए सेटिंग्स जो इसमें पूछी गई हैं कुछ इस प्रकार से हैं, तो ये सेटिंग्स जो हैं अगर आप पहले कर लेते हैं उसके बाद टाइप करते हैं तो ज़्यादा बेटर रहता है, ठीक है। तो पहले हम क्या करते हैं, इसमें सेटिंग्स कर लेते हैं, उसके बाद है जब ये मार्जिन सेट हो जाएगी उसके बाद आप इसको टाइप करेंगे तो बहुत अच्छा आउटपुट आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। तो देखिए इसमें क्या-क्या यहाँ पे मार्जिन दी गई हैं और ये मार्जिन बदल भी सकती हैं, सेम भी हो सकती हैं। जो यहाँ पे आपको मार्जिन स्क्रीन पे दिखाई दे रही है, हो सकता है यही सेम आपको वहाँ मिल जाए, हो सकता है दूसरी देखने को मिले। तो चलिए हम लोग कर लेते हैं। सबसे पहले जो है हम चलते हैं सॉफ्टवेयर पे और हम इसको यहाँ से क्लियर कर देते हैं, इसको हम बाद में पेश करेंगे, ठीक है। अभी हम इसको न्यू फाइल ओपन कर लेते हैं एकदम, ठीक है। हमने न्यू फाइल ओपन कर ली और अब हम इसमें सबसे पहले बोला गया है मार्जिन। तो मार्जिन कहाँ से निकालते हैं, हम गए आपका फॉर्मेट टैब में जाइएगा, या इसकी शॉर्टकट की भी होती है ऑल्ट शिफ्ट और पी, जिसको बोलते हैं पेज सेटअप, ठीक है। तो यहाँ पे क्लिक करेंगे ऑल्ट शिफ्ट पी पे, तो ये आपका यहाँ पे आ जाएगा। अब इसमें जो पहला आपसे बोला जा रहा है वो क्या बोला जा रहा है, टॉप मार्जिन है 1.3 आपको जो इसमें करना है, ठीक है। तो हम यहाँ पे ओपन करते हैं और यहाँ पे सबसे पहले हम टॉप मार्जिन को ढूंढते हैं। देखिए टॉप मार्जिन आपका दिया गया कितना, 1.3। तो आप क्या करिएगा, कीबोर्ड से 1.3 लिख दीजिएगा और छोड़ दीजिएगा, जीरो वहाँ पे जो है वो ऑटोमेटिकली आपका लग जाएगा, ठीक है। और एंटर कर देंगे तो आपका सेव हो जाएगा। एंटर देखिए ना करिएगा नहीं तो वो चला जाएगा, ठीक है। आप फटाक से दूसरे कॉलम में आपको माउस अपना कर्सर रख देना है, ठीक है। देखिए 1.3 वो सेव हो गया। दूसरे कॉलम में बोला है बॉटम मार्जिन है 1.4, तो ये बॉटम में गए और यहाँ पे 1.4 हमने कर दिया। अब यहाँ पे इंटर मत करिएगा, आप सीधे कहीं और दूसरे कॉलम में आप इस प्रकार से क्लिक कर दीजिएगा तो वो सेव हो जाएगा। उसके बाद लेफ्ट मार्जिन है 1.30, तो लेफ्ट में गए और 1.30, ठीक है, इसको सेव कर दिया। उसके बाद राइट मार्जिन है 1.30, 1.30 हो गया आपका, ठीक है, ये पूरा आपका सेव हो गया।
उसके बाद है गटर मार्जिन, इसमें बोला जा रहा है, तो सबसे नीचे गटर मार्जिन है 1.2 बोला जा रहा है, तो यहाँ पे क्या है 1.2, ठीक है, हमने 1.2 पर क्लिक कर दिया। तो देखिए सारी एंट्रीज हमने कर ली जैसा कि हमसे क्वेश्चन में बोला गया था, इतनी हमने एंट्रीज कर ली, ठीक है। ऐसे आपको वहाँ पे करके छोड़ देना है। उसके बाद देखिए बोला गया है पेज ओरिएंटेशन है, उसको हमको लैंडस्केप मोड पे भी करना है, ठीक है। पोर्ट्रेट में भी हो सकता है, लैंडस्केप में भी बोला जा सकता है। तो उसके लिए जो आपको देखिए जाना पड़ेगा फॉर्मेट में तो ऑप्शन नहीं है, देखिए यहाँ पे ओरिएंटेशन का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, ठीक है आपको। तो अभी पोर्ट्रेट पे लगा हुआ है, आपको लैंडस्केप पे क्लिक कर देना है कि इसका सैंपल यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। पोर्ट्रेट में करेंगे तो इस प्रकार से आ जाएगा, ठीक है। तो अब हम इसको कर देते हैं अप्लाई। तो जैसे आप अप्लाई कर देंगे फिर ओके कर देंगे, देखिए आपका सब कुछ चेंज हो जाएगा, ठीक है। थोड़ा सा और छोटा करेंगे तो कुछ इस प्रकार से पेज आपका दिखाई देगा। अब यहाँ पे जो आपको है वो जो कोड हमने लिखा था उसको हम पेस्ट कर देंगे। तो देखिए कोड हमारा कुछ इस प्रकार से ये आपका जो है दिखाई देगा। और फॉन्ट जो है 10 से 12 मैक्सिमम बोला गया है आपका, तो 10 से 12 का आपने फॉन्ट करके इसको सेव कर दिया, ठीक है। तो इस प्रकार से देखिए इसको किया जाता है। तो जितना मार्जिन बोला जाए, चाहे भले ही वो छोटा आपको लग रहा हो, लेकिन जितना आपसे बोला जाए उतना ही आपको करना है। ये नहीं कि आपको लग रहा है कि हाँ हमारा तो ये काफ़ी ज़्यादा बीच में आ गया, हमारा जो है इधर जो है आपका स्पेस बचा हुआ है, तो आप लोग अपने मन से सेटिंग करने लगे वहाँ पे जाके। बच्चे ये करते हैं इसलिए हम बता रहे हैं, तो ऐसा ना करिएगा कि आपने देखा कि इधर स्पेस बचा हुआ है तो आपने क्या किया 1.40 था तो इसको आपने थोड़ा सा घटा बढ़ा दिया, ठीक है, तो वो फिर वो चेंज हो जाएगा पैटर्न, ठीक है, उसको ना करिएगा। तो जितना आपसे बोला जाए उतना करिएगा। इसी प्रकार से आपका ये practical हो जाएगा कंप्लीट। और आराम से अगर 30 से 35 नंबर का पूछा जाएगा तो ईजिली नंबर आपको मिल जाएंगे, ठीक है। तो एक practical तो आपका ये हो गया, सिंपल सा देखिए पूछा गया है। और ये जो टेक्स्ट है इससे कोई मतलब नहीं है, टेक्स्ट आपका वहाँ पे कुछ और भी हो सकता है, तो इसके लिए आप बेफिक्र रहिएगा। ये क्वेश्चन वहाँ पे आपको बना बनाया मिलेगा और एक तरह से इमेज में बेसिकली वो लिखा रहता है इस प्रकार से, ठीक है, या फिर हो सकता है टाइप किया हुआ मिले। बस आपको ये सेटिंग्स वहाँ पे कर देनी है, आपका जो है डेटा सेव हो जाएगा। या हो सकता है आपसे टाइप भी करवाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। तो यहाँ तक समझ में आ गया हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और अपने पीसी लैपटॉप में इसकी प्रैक्टिस ज़रूर करिएगा, जिससे कि वहाँ पे आपको दिक्कत ना हो। लिब्रे ऑफिस सॉफ्टवेयर बहुत ही फ्री ऑफ कॉस्ट है। गूगल पे जाइए, यहाँ पे टाइप करिए लिब्रे ऑफिस, ठीक है, लिब्रे ऑफिस डाउनलोड इस प्रकार से डाल दीजिएगा और अपने पीसी में देख लीजिएगा। माई कंप्यूटर पे जाके उसकी प्रॉपर्टीज़ पर राइट क्लिक करिएगा, नीचे प्रॉपर्टीज़ का ऑप्शन आएगा। कितने बिट का आपका ऑपरेटिंग सिस्टम है। लैपटॉप होगा तो जाहिर सी बात है वो आपका 64 बिट का ही होगा, लेकिन आपके जो ओल्ड पीसी होंगे तो वो हो सकता है 32 बिट पे भी हो, ठीक है। तो सिंपल था, यहाँ पे आप जाके इसको डाउनलोड कर लीजिएगा किसी भी लिंक पे क्लिक करके। और अगर आपके में लेटेस्ट वर्जन सपोर्ट नहीं कर रहा है, यानी कि अगर आपके में विंडोज़ एक्सपी पड़ी हुई है या विंडोज़ 7 पड़ी हुई है, तो हो सकता है कि आपके में लेटेस्ट वर्जन ना चले, ठीक है। तो अपने ऑपरेटिंग सिस्टम को अपडेट कर लें या फिर लिब्रे ऑफिस का ओल्ड वर्जन आप डाउनलोड कर लें। लेकिन ओल्ड वर्जन को डाउनलोड करने से नुकसान ये होगा कि बहुत सारे फीचर्स आपके में सपोर्ट नहीं करेंगे, ठीक है। तो हमारे पास जो अवेलेबल है आप वो भी कर सकते हैं, अभी हम विंडोज़ सेवन में आपका सपोर्ट कर जाएगा। तो देखिए ये जो है आपका, लेकिन हाँ आपको अपना सीपीयू अपडेट करना पड़ेगा, विंडोज़ सर्विस पैक जो है उसका अपडेट करना पड़ेगा। हमारे पास जो वर्जन अवेलेबल है seven point four point five point one, ठीक है, लेकिन मार्केट में इससे भी ऊपर वर्जन अवेलेबल है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कुछ इस प्रकार से है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है इसमें, हाँ इसमें देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन पूछा जा रहा है, थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, क्लियर दिखाई दे आपको जिससे। नेक्स्ट क्वेश्चन है create a document in LibreOffice Writer, और फॉर्मेट आपका दिया गया है format with the document various font जो कि मिनिमम 10 मैक्सिमम 12 हो सकता है, मार्जिन आपका 1.3 या 3 आप मैक्सिमम रख सकते हैं, ठीक है। इसमें आपको ए बुलेट लगानी है विद नंबर लिस्ट के साथ, ठीक है, और एक टेबल कंटेंट करनी है जिसमें कि आपका नेम है, एड्रेस, बेसिक पे, डिपार्टमेंट और हेडिंग्स रहेगी, और इंसर्ट एक पिक्चर ऐड करनी है, हेडर और फुटर आपको स्टूडेंट का नेम और डेट डालनी है, और फुटर और फुटर लगाना है जिसमें कि आपका पेज नंबर रहेगा, ठीक है। तो ये चार पांच सेटिंग्स आपको करनी है, और ये सेटिंग्स करने के आपको ईजिली जो है यहाँ पे कितने नंबर मिलने वाले हैं, तीस नंबर का पूछा जा सकता है तो तीस मिलेंगे, और चालीस का पूछा जा सकता है तो चालीस मिल जाएंगे, ठीक है। तो चलिए इसकी सेटिंग देख लेते हैं कैसे करना है। तो ये practical वाले क्वेश्चन है, यही आपके practical कहलाते हैं। तो चलिए हम देखते हैं, लिब्रे ऑफिस को ओपन करते हैं और यहाँ पे जाते हैं न्यू फाइल को ओपन कर देते हैं, ठीक है। और ये वाली फाइल एक practical आपका हो गया, इसको सेव कर लीजिएगा, इसको क्लोज कर लेते हैं, ठीक है। तो सबसे सबसे पहले बोला है आपका इसमें ए बुलेट आपको लगानी है जो कि रहेगी नंबर लिस्ट के साथ, ठीक है। नंबर लिस्ट के साथ बुलेट भी लगानी है, प्लस आपके नंबर लिस्ट भी इसमें लगानी है, ठीक है। तो इसके लिए फिर आपको कुछ डेटा लेना पड़ेगा, जैसे कि मान लीजिए आप आ, कुछ देना चाहते हैं यहाँ पे, तो ये practical देखिए मिक्स practical है, मैं आपको सारी चीज़ें करना इसमें बता देता हूँ सिंपल सा। मान लीजिए हमने लिखा यहाँ पे कोई फाइव नाम आप दे रहे हैं प्रोग्रामिंग लैंग्वेज के, तो आपने लिख दिया मान लीजिए जावा, ठीक है, आपने लिख दिया पीएचपी, आपने लिख दिया सीएसएस, आपने लिख दिया एचटीएमएल, ठीक है, आपने लिख दिया पाइथन, आपने लिख दिया मान लीजिए जावा स्क्रिप्ट, ठीक है, ये कुछ आपने लैंग्वेजेस लिख दी। अब इसी में पांच आप दे सकते हैं नंबर लिस्ट आपसे बोला बोला गया तो नंबर लिस्ट में आप लिख सकते हैं यहाँ पे, जैसे कि मान लीजिए आपने लिख दिया ओ लेवल, ए लेवल, ठीक है, जो अगर आपसे बोला जाए वो लिखिए, अगर नहीं बोला जाए तो फिर इस प्रकार से लिख सकते हैं। सी लेवल, ठीक है, ट्रिपल सी, ई सी सी, ठीक है, बी सी सी, ये नालेट के जो कोर्सेज होते हैं वो आपने लिख दिए, ठीक है। और मैक्सिमम फॉन्ट आपका इसमें दस और बारह का बोला गया, तो हमने इसको सिलेक्ट कर लिया और हमने बारह पिक्सल पे इसको सेट कर लिया, ठीक है। इसको थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, हंड्रेड पे ले आते हैं जिससे कि आपको क्लियर दिखाई दे, ठीक है। ये हंड्रेड पे आ गया आपका। अब देखिए इसमें बोला जा रहा है एक, ये मान लीजिए आपने इसको बुलेट पे लगा दिया। बुलेट पे लगाने के लिए हम क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे, ये हमारे पास अनऑर्डर लिस्ट है, बुलेट्स हैं, ठीक है। तो हमने मान लीजिए इनको ऐसे टिक कर लिया और जो नीचे नाम दिए गए हैं इनको हमको नंबर लिस्ट में करना है, तो यहाँ पे चले जाइएगा, यहाँ से नंबर लिस्ट लग जाएगी, ठीक है। तो पहले में तो आपको इस प्रकार से क्रिएशन करना था। पहले नंबर क्वेश्चन में आपने मान लीजिए ये करके इसको सेव कर दिया, ठीक है। अब हम आते हैं नीचे, तो पहला आपका कंप्लीट होगा, इंटर दबाइएगा, नीचे आ जाएगा आपका कर्सर, ठीक है। अब यहाँ से आपको जो कि क्या करना है, दूसरा काम करना है। तो दूसरे काम में आपसे बोला जा रहा था ये टेबल आपको कंटेन करनी है जिसमें कि name, address, basic pay, department, ये सारी चीज़ें होंगी, ठीक है। जैसे कि यहाँ पे आपका लिखा गया है। तो सबसे पहले आपको देख लेना हेडिंग्स में जो है कितनी हेडिंग्स हैं, ठीक है। सबसे पहले आपका नेम है तो एक हेडिंग ये हो गई, दो, तीन, चार, पाँच, यानी कि पाँच बाई एक या पाँच बाई पाँच जितना भी आप बना दें, यानी पाँच हेडिंग्स आपकी बनेगी तो टेबल आपकी बनेगी। तो टेबल को क्रिएट करने के लिए एक शॉर्टकट की भी होती है, कंट्रोल एफ ट्वेल्व, ठीक है। या तो आप यहाँ से भी जाके इंसर्ट करा सकते हैं। तो आपको कितने कॉलम और कितनी रो चाहिए, तो हमको पाँच कॉलम चाहिए और रो चाहिए हमको मान लीजिए पाँच, आप रो भी कर लीजिए, मान लीजिए पाँच हमको डेटा एंटर करना है, ठीक है। तो पहले रो में जो हमको डेटा एंटर करनी है वो क्या है, हम सबसे पहले हमारे पास है नेम का कॉलम, तो हम क्या करेंगे, नेम लिख देंगे, ठीक है। दूसरे बारे में हमारे क्या बोला है, एड्रेस, तो A double D R E double S हमने एड्रेस लिख दिया, ठीक है। उसके बाद हमारे पास है बेसिक पे, तो हमने टाइप किया बेसिक पे। नेक्स्ट वाले practical में बोल रहा है आपका डिपार्टमेंट, तो हमने लिख दिया department, P A R T M E N T. उसके बाद आपसे, हाँ सिर्फ इतना ही है, एक दो तीन चार ही है, बेसिक पे आपका एक ही में है, तो चार ही हैं, तो ये आप फिर आप डिलीट कर दीजिएगा, ठीक है। इसको आप जाकर डिलीट भी कर सकते हैं रो को, ठीक है। ये आपने डिलीट कर दिया मान लीजिए। और इन सभी को देखिए आप कर लीजिएगा यहाँ पे सेंटर पे, ठीक है, और बोल्ड कर लीजिएगा, थोड़ा सा अच्छा दिखने लगेगा। बाकी और कोई ज़्यादा मतलब नहीं है, ठीक है। बाकी इसको आप जूम भी कर सकते हैं इस प्रकार से। बेसिकली इसमें ज़्यादा बोला नहीं था, बारह पिक्सल तक का ही बोला गया है, तो आप इसको बारह ही रखिए, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पे कुछ नाम आप दे सकते हैं, जैसे कि हम कुछ दे देते हैं राज, ठीक है, राहुल, ठीक है, और अजय, इस प्रकार से आप कुछ नाम, यहाँ पे एड्रेस, उनका बेसिक पे, ठीक है, इस प्रकार से आप लिख सकते हैं अपने हिसाब से, कुछ भी इंफॉर्मेशन फिल कर सकते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको जो है इतनी सैलरी दिखानी है, ठीक है। डिपार्टमेंट है, जैसे कि आप लिख सकते हैं, मान लीजिए आईटी है, एचआर एग्जाम्पल के तौर पे आप लिख सकते हैं, ठीक है, एचआर है ये, ठीक है, ये आईटी है। इस प्रकार से आपने लिख दिया, यहाँ पे कोई एड्रेस लिख दिया और इस सभी को सिलेक्ट करिएगा और इसको सेंटर में कर दिया, थोड़ा सा अच्छा लुक आ जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से देखिए हो जाएगा। छोटे छोटे नाम मैं लिख दे रहा हूँ यहाँ पर, जिससे कि ज़्यादा लंबा टाइप ना करना पड़े हमें। और आप दिल्ली डाल सकते हैं यहाँ पे भी, ठीक है। तो देखिए इस प्रकार से आपको एक टेबल क्रिएट करनी है जिसमें कि नेम था, एड्रेस था, बेसिक पे और उसका डिपार्टमेंट था। तो ये आपने क्रिएट कर लिया। अब मान लीजिए यहाँ पे एरर आ रही है तो कोई दिक्कत नहीं, इस पर राइट क्लिक करिएगा और इसको ऐड टू डिक्शनरी कर देंगे तो ये नाम आपका सेव हो जाएगा, ठीक है। इस प्रकार से हो गया आपका काम। नेक्स्ट आपसे बोला जा रहा है इंसर्ट अ पिक्चर। अब यहाँ पे आपको एक पिक्चर ऐड करनी है, तो अब पिक्चर में इसमें इन्होंने अगर मान लीजिए कोई आपको दिया गया है कि हाँ यही पिक्चर आपको इंसर्ट करनी है तब तो ठीक है, अगर नहीं है तो फिर आप इमेज पे क्लिक करिएगा, जहाँ वहाँ पे आपके पास एक गैलरी दी जाएगी, अगर उसमें कोई पिक्चर्स आपके लिए अवेलेबल है तो आप वो पिक्चर ऐड कर लीजिएगा, वरना आपके पीसी में ये सैम्पल पिक्चर्स होती हैं, आप इसको भी ऐड करा सकते हैं, कोई इशू नहीं है, ठीक है। हाँ, लेकिन कोशिश करिएगा कि वहाँ पे अगर आपको गैलरी मिल रही है तो ठीक है, या कोई स्पेसिफिक पिक्चर के बारे में बोला गया है तो फिर अलग बात है, लेकिन आप हाँ पिक्चर बोला गया तो आप सिंपल सी कोई भी इमेज इसमें ऐड करा दीजिए। मान लीजिए हमने एक पिक्चर आपको ऐड करना सिखा दिया, अब वहाँ पे आप कोई भी पिक्चर ऐड करा सकते हैं, ठीक है। मान लीजिए हमने एक पिक्चर ऐड करा दी इसमें, उसके बाद देखिए क्या करना है इसमें। उसके बाद है आपका नेक्स्ट जो बोला जा रहा है इसमें करने का, हेडर और फुटर में आपका स्टूडेंट का नेम और डेट डालनी है। तो चलिए हम इसके हेडर पे चलते हैं, इंसर्ट हेडर पे हम गए, ठीक है, ये है इसका हेडर एंड फुटर, हेडर पे हम गए और इसका देखिए एक होता है आपका फुट नोट एंड नोट भी होता है, ठीक है, लेकिन हमको अभी इसमें हेडर पे काम करना है तो डिफ़ॉल्ट हेडर पे हम गए और यहाँ पे स्टूडेंट का नेम डाल देते हैं, ठीक है। तो मान लीजिए जैसे कि हमने अपना ही नाम यहाँ पे डाल देते हैं और इसको हम कर देते हैं सेंटर पे बोल्ड कर देते हैं और इसको हम थोड़ा सा बड़ा कर देते हैं, ठीक है। और इसमें हमारा जो है बोला जा रहा है स्टूडेंट का नेम और डेट भी आपको डालनी है, ठीक है। तो डेट के लिए थोड़ा सा आप साइड में कर लीजिए, ठीक है, अपना कर्सर को उठा के थोड़ा सा साइड में आप ले आइएगा और यहाँ पे कर्सर रखिएगा तो यहाँ पे इंसर्ट पे जाएंगे, इंसर्ट वाले में आपको डेट का भी ऑप्शन मिल जाएगा। ये देखिए पेज नंबर है और देखिए यहाँ पे फील्ड पे जाएंगे तो यहाँ पे डेट मिल जाएगा, ठीक है। डेट पे क्लिक करेंगे तो देखिए एक चौबीस की चौबीस एक की डेट आ जाएगी। तो यहाँ पे आपने डेट डाल दिया, यहाँ पे आपने जो है स्टूडेंट का नाम दे दिया, ठीक है। देखिए ये इस प्रकार से ये आपका हो जाएगा काम।
ठीक, उसके बाद है आपसे कहा जा रहा है इसमें नाम डालने के बाद या रोल नंबर आपसे बोला जा सकता है या डेट भी बोली जा सकती है। उसके बाद जो है आपका फुटर में जाके हमको पेज नंबर देना है, ठीक है। तो हम इंसर्ट पे ही क्लिक करेंगे और जाएंगे हेडर एंड फुटर के डिफ़ॉल्ट पेज पे। तो जैसे यहाँ क्लिक करेंगे यहाँ पे कर्सर आ जाएगा। अब इस कर्सर मान लीजिए अगर आपको बीच में पेज नंबर प्रिंट करना है तो आप स्पेस बार दबाइएगा, यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। या फिर यहाँ से भी क्लिक करके आप ला सकते हैं, लेकिन अभी आप यहीं रखिए और इंसर्ट पे जाइए और फील्ड पे जाइए, या यहाँ पे देखिए पेज नंबर का ऑप्शन मिल जाता है, तो यहाँ पे आपने टाइप कर दिया, पेज नंबर आपका लग गया, ठीक है। तो इस प्रकार से अब इसको छोटा करेंगे थोड़ा, देखिए पूरा हमने जो काम किया है सारा practical कुछ इस प्रकार से आपको दिखाई देगा। अब ये अब ये सारी सेटिंग्स आप कर लेंगे, उसके बाद फिर आपको इसको सेव कर देना है। हाँ, अगर इसके बाद आपका पेज नंबर जैसे है उसकी सेटिंग्स वगैरह है, जैसे कि इसमें बोला गया है कि जो उसका मार्जिन है वो 1.5 और 3 होना चाहिए, तो आप इस पर जाइए और पेज इस पर जाइए, ठीक है। 1.5 आपसे बोला गया, तो लेफ़्ट राइट जहाँ जहाँ पे है 1.5 आप कर दीजिए, ठीक है। इस पर भी सिलेक्ट करिए 1.5, ठीक है। टॉप पे भी जाइए तो 1.5, क्योंकि इसमें लेफ़्ट राइट नहीं दिया गया, चारों कोनों पे आपको कर देना है, ठीक है। और उसके बाद आप कर दीजिए इसको अप्लाई, तो ये हो जाएगा कुछ इस प्रकार से, ठीक है। अब देखिए कुछ चीज़ें आपकी ऊपर नीचे हो जाएंगी क्योंकि आपने देखिए वो सेट कर दिया है, ठीक है। हमने वो उसको बाद में सेट किया है, तो फिर आपको थोड़ा सा ये छोटा वगैरह करके ऊपर नीचे करके आपको इसको सेट करना पड़ेगा। तो ये अब आपका आ जाएगा पूरा सेटअप इस प्रकार से, ठीक है। ये थोड़ा सा बड़ा हो रहा है तो आप इसको सेट कर लीजिएगा, बाद में ये सेट हो जाएगा। समझ में आएगा। ये सारी सेटिंग्स आपको वहाँ पे करनी पड़ेंगी। ये जब आप घर पे करके जाएंगे तो बहुत ज़्यादा ईजी आपके लिए हो जाएगा इसको हैंडल करना, क्योंकि अभी हमने इसमें मार्जिन लगा दिया है, ठीक है। पहले मार्जिन नहीं लगा था। आ, जैसे कि क्वेश्चन में पूछा गया है, आप अगर मैं आपको दिखाऊं कि जो मैक्सिमम मार्जिन है 1.5 मिनिमम और मैक्सिमम आपको रखना था, तो वो हमने लास्ट में लगाया, जिस कारण से ये ऊपर नीचे आपका हो जाएगा। उसको आप फिर सेट कर लीजिएगा अपने अनुसार, ठीक है। पिक्चर को आप छोटा रखेंगे तो कुछ इस प्रकार दिखाई देगी। समझ में आ गया? तो ये हो गया आपका practical नंबर सेकेंड। अब एक क्वेश्चन आपसे पूछा जा सकता है, देखिए नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट है, जैसे कि बोला जा रहा है create a business card using shape और क्लिप आर्ट और लोगो, ठीक है। इसी में आपसे पूछा जा सकता है। कल मैंने आपको बताया था वो स्टूडेंट आईडी कार्ड था और बिजनेस कार्ड का भी पूछा जाता है। तो हम न्यू फाइल पे आते हैं और बिजनेस कार्ड बनाने के लिए आप वहाँ से कोई भी रेक्टेंगल शेप या फिर रेक्टेंगल राउंडेड शेप जैसे कि ये होता है, आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, ठीक है। आपने इंसर्ट किया, स्केप दबाया, इसको छोड़ दीजिएगा, इस पर जाइएगा, ठीक है। इसको साइड में करते हैं और यहाँ पे आपको देखिए ट्रांसपेरेंसी का ऑप्शन मिलता है, तो ये अगर आप कलर नहीं देना चाहते हैं तब तो ठीक है, अगर आप कलर देना चाहते हैं तो ट्रांसपेरेंसी को ना सेलेक्ट करें, सीधे जाइए और यहाँ से कलर को आप सेलेक्ट कर लीजिए। तो हमेशा लाइट कलर ही सेलेक्ट करें जिससे कि थोड़ा सा सही से वो आपका आए, लेकिन डार्क भी ले सकते हैं। मान लीजिए हमने येलो कलर का ये बिजनेस कार्ड लिया और इसको आप यहाँ से सेट भी कर सकते हैं, इसका जो है बॉर्डर वगैरह।
ठीक है। और इसमें हमको लगाना है एक लोगो, तो हम इंसर्ट पे जाएंगे और मीडिया पे जाके गैलरी पे क्लिक करेंगे और यहाँ से जो है आपको बहुत सारे डिज़ाइंस वगैरह देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। तो हम कोई एक लोगो देख लेते हैं, इसमें से बहुत सारे देखिए इसमें होते हैं शेप वगैरह, नेटवर्क में है ये शेप्स। हाँ, तो मान लीजिए हाँ कोई है आपका कंप्यूटर का ही बिजनेस है, तो आपने इसको उठा के यहाँ पे लोगो दे दिया, ठीक है। ये आ गया आपका लोगो, इसको आप कहीं भी रख सकते हैं। मान लीजिए हमने इसको यहाँ पे सेट कर दिया, ठीक है। आपको फ़ोन नंबर देना है तो आप इसमें से फ़ोन नंबर का भी ले सकते हैं। ये उठा के आपने यहाँ पे लगा दिया मान लीजिए, ठीक है। और ये यहाँ पे, और यहाँ पे आपको फिर अपना जो है ऐड करना है टेक्स्ट, जो कि कुछ इस प्रकार से होने वाला है। जैसे कि मान लीजिए आपकी कोई शॉप है तो आपने डाल दिया गेमिंग, गेमिंग पीसी हब। मान लीजिए कोई एक शॉप है आपकी, तो आपने इस नाम से इसको दे दिया, ठीक है, गेमिंग पीसी HUB। थोड़ा सा जूम कर लेते हैं, थोड़ा सा क्लियर दिखाई देगा। गेमिंग पीसी हब नाम से आपकी ये कोई शॉप है और इसको आपने बोल्ड कर लिया, इटैलिक कर लिया थोड़ा सा, ठीक है। जितना आप चाहें उतना बड़ा कर सकते हैं इसको, कोई इशू नहीं है। इसको जो है आप ऊपर भी ले जा सकते हैं। ऊपर ले जाने के लिए आपको एंटर दबाना है, ये ऊपर आपका चला जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे ले जाने के बाद, यहाँ पे ले जाने के बाद थोड़ा सा इसको डिफ़िकल्ट होता है चलाना, यहाँ पे आप जाके इसको सेंटर में कर सकते हैं, ठीक है। और येलो कलर का आपका बैकग्राउंड है तो इसमें आपका जो है ब्लैक कलर ही चलेगा, और कोई कलर अगर आप देंगे तो वो मैच नहीं करेगा, ठीक है। जैसे आप वाइट कर सकते हैं इस प्रकार से, ये हो गया आपका। इसको जो है थोड़ा सा और बड़ा कर लेते हैं, हाँ ठीक है। तो कुछ इस प्रकार से ही हो जाएगा आपका। उसके बाद है फिर अपना जो है इसमें आप शॉप का एड्रेस दे दीजिए। लास्ट में जो है यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर जैसे है, मोबाइल नंबर है यहाँ पे अपना ही डाल देते हैं, सात सौ सात सौ पैंसठ चौरानवे पचासी, और इसको भी जो है आप यहाँ पे लगा सकते हैं, ठीक है। और आपके पास जो जो सर्विसेज हैं वो आप यहाँ दे सकते हैं, जैसे कि आप डील्स करते हैं किसमें, वो आपको दे देना है। इसको ऊपर करते हैं यहाँ पे, हाँ यहाँ पे गए और लिखा डील्स इन, तो यहाँ पे आप लिख दीजिएगा पीसी, ठीक है, लैपटॉप, ठीक है, सीसी टीवी, ठीक है, और नीचे आ जाएगा तो लिख दीजिएगा सॉफ्टवेयर, हार्डवेयर, ठीक है, एग्जाम्पल के तौर पे हम आपको बता रहे हैं इसमें, ठीक है, हार्डवेयर या एक्सेट्रा आप कुछ भी इसमें लिख सकते हैं, गेमिंग पीसी, ठीक है, और एडिटिंग पीसी, और आपके पास जैसे मान लीजिए कैमरा है, ठीक है, या फिर माइक है, जो भी है आपका वो सिंपल एग्जांपल के तौर पे आप इसको बना सकते हैं। इसका कलर वगैरह अगर आपको फिर से चेंज करना है तो आप इस पर क्लिक करिए, येलो कलर है, यहाँ से आप इसको कोई भी कलर दे सकते हैं, ठीक। तो इस प्रकार से आपका बिजनेस कार्ड बन जाता है। तो सिंपल सा आपको कोई डिज़ाइन दे देनी, नंबर आपको मिल जाएगा। ऐसा नहीं है कि आपको बहुत ज़्यादा क्लासिकल लुक बनाना है या बहुत ज़्यादा थ्री डी लुक बनाना है, जैसा आप बनाना चाहेंगे वैसा बन जाएगा। तो ये था क्वेश्चन आपका जो है बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। तो ये हो गया तीन क्वेश्चन मैंने आपको सॉल्व करा दिए। नेक्स्ट चलते हैं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन जो हमारा पूछा गया है वो है हमारा लिब्रे ऑफिस कल्क का। देखिए पूछा गया है create a data validation using calc, और इसमें जो रेंज रहेगी ए वन से लेके सी टेन तक की रेंज इंटर करनी है। उसमें जो नंबर्स इनपुट करने हैं वो वन से लेके वन थाउजेंड रेंज के होने चाहिए। और अगर हम एक से लेके वन थाउजेंड के बीच में अगर कोई वैल्यू इंटर करते हैं तो हमको वो एक एरर मैसेज शो करेगा, ठीक है। तो इसको कैसे करते हैं देख लेते हैं, बहुत ही सिंपल सा ये भी प्रोजेक्ट है। तो इसके लिए आपको जाना पड़ेगा लिब्रे ऑफिस कल्क पे, ठीक है। और जहाँ तक कि इसमें वैल्यू दी गई है वो गई है ए वन से लेके सी और टेन तक। तो ए वन से लेके सी टेन तक की हम रेंज अपने कंप्यूटर में कर लेंगे सेलेक्ट। थोड़ा सा जूम कर लेते हैं जिससे कि आपको क्लियर दिखाई दे। उसके बाद हम जाएंगे डेटा वाले टैब में और यहाँ पे ऑप्शन होता है वैलिडिटी का। वैलिडिटी पे क्लिक करेंगे और इसमें जाइएगा अलाउ वाले में और इसमें आप सेलेक्ट कर दीजिएगा होल नंबर। होल नंबर के बाद जाइएगा डेटा डेट डेटा वाले टैब में और इसमें वैलिड रेंज, रेंज हमको देनी है वन से लेके वन थाउजेंड तक, तो हमने लिख दिया वन थाउजेंड, ठीक है। उसके बाद इनपुट टेक्स्ट में जाइएगा और हमको इनपुट में क्या लिखना है, हमको एक मैसेज भी शो होना चाहिए कि जो आ, हमको वैल्यू इंटर करनी है, एंटर एनी वैल्यू कहाँ तक, एक से लेके एक हज़ार तक की वैल्यू ही एंटर होनी चाहिए। तो हम इस पे जाएंगे और यहाँ पे इसको पेस्ट कर देंगे तो ये हमको मैसेज हो जाएगा। और अलर्ट बॉक्स में हम जो मैसेज शो करा देंगे प्लीज़ एंटर, अगर आपका जो है एक से लेकर हज़ार के बीच में वैल्यू नहीं है तो आपका शो हो जाएगा प्लीज़ एंटर वैलिड नंबर, ठीक है, इस प्रकार से, और ओके पे क्लिक कर दीजिएगा। तो जैसे आप क्लिक कर देंगे, जैसे यहाँ पे आप माउस लेके जाएंगे ठीक है, तो यहाँ पे मान लीजिए हम 111 लिखते हैं और यहाँ पे अगर एक ज़्यादा वैल्यू, अभी देखिए शायद सेटिंग लगी नहीं है, हाँ इसलिए काम नहीं कर रहा है। इसको करते हैं क्लोज़ और फिर से लगाते हैं ए वन से सी टेन तक। डेटा पे जाते हैं, वैलिडिटी पे, हाँ देखिए यहाँ पे मैसेज पे हमने सो पे क्लिक नहीं किया और यहाँ पे भी सो पे क्लिक नहीं किया है। बाकी जो है अलाउ इन एम्प्टी सेल ये हटा दीजिएगा और ओके पे क्लिक कर दीजिएगा। अब जो है जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे देखिए लिख के आ रहा है एंटर एनी नंबर बिटवीन वन से वन थाउजेंड, ठीक है। और अगर हम यहाँ पे वन थाउजेंड से ऊपर वैल्यू लिखते हैं, देखिए वन वन जीरो वन, जैसे एंटर करेंगे देखिए मैसेज आ जाएगा प्लीज़ एंटर वैलिड नंबर, ठीक है। और अब जैसे हम एंटर करेंगे फाइव डबल पाँच सौ एक, देखिए आपका टाइप हो जाएगा, ठीक है। नौ सौ निन्यानवे टाइप करेंगे टाइप हो जाएगा, और कोई वैल्यू टाइप करेंगे इस प्रकार से देखिए टाइप हो जाएगा, ठीक है। तो इसको बोलते हैं डेटा वैलिडेशन। ये उतनी सेल में काम करेगा जितनी सेल आपने जो है यहाँ पे सेलेक्ट की होंगी, दी होंगी टाइप करने के लिए। और जैसे आप रेंज से बाहर जाएंगे तो आपको ये वैल्यू बता देगा और ये नेक्स्ट कॉलम में चला जाएगा। और जैसे आप इसके बाहर टाइप करेंगे तो यहाँ पे आप टाइप कर सकते हैं क्योंकि यहाँ पे वैलिडेशन नहीं लगा है। सिर्फ और सिर्फ ए वन से लेके सी सी टेन तक में हमने इसको वैलिडेशन किया था। ए वन से लेके सी टैब देखिए आपको शो हो रहा है और यही आपके क्वेश्चन में भी ए वन से सी टेन तक का दिया गया था और एक से एक हज़ार तक के आपको वैल्यू शो करानी थी और शो कराना था मैसेज कि जब भी हम टैब पे क्लिक करें तो हमको पहले ही पता चल जाए कि हमको कितने ही देखिए एंटर एनी नंबर बिटवीन एक से एक हज़ार तक, ठीक है। तो हम यहाँ पे एक हज़ार तक वैल्यू लिखते हैं तो हमको कोई भी एरर देखने को नहीं मिलती है। जैसे आप इस रेंज को बाहर करेंगे तो लिख के आ जाएगा प्लीज़ एंटर वैलिड नंबर, जो कि हमने डेटा वैलिडिटी टैब में जाके अलर्ट मैसेज में ये टाइप किया था, ठीक है। समझ में आ गया। तो इस प्रकार से डेटा वैलिडेशन टैब आपको वहाँ पे बनाने को आ सकता है। रेंज कुछ भी हो सकती है, एक से लेके सौ तक के बीच में हो सकता है, या फिर सौ से लेके पाँच सौ के बीच में हो सकता है, या फिर एक से पाँच सौ, तो रेंज कुछ भी हो सकती है। उसके लिए आपको सिंपल सा डेटा में जाके इसकी जो क्राइटेरिया रेंज है यहाँ पे आप मैक्सिमम मिनिमम कुछ भी दे सकते हैं। आप जैसे मान लीजिए पाँच सौ दे दीजिएगा तो पाँच सौ तक की वैल्यू यहाँ पे टाइप हो जाएगी, ठीक है। इसको सेलेक्ट करिएगा, यहाँ से क्लियर करिएगा और अब डेटा में जाइएगा, वैलिडिटी पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे लिख देंगे हम 500 से 1000 के बीच में। अब ओके करेंगे तो अब यहाँ पे देखिए 400 हम टाइप करेंगे नहीं लेगा, ठीक है। फिर आपको ये मैसेज जो है इसको भी आपको चेंज करना पड़ेगा। ओके पे क्लिक करेंगे, अब यहाँ पे हम टाइप करते हैं 502, अभी टाइप हो जाएगा, ठीक। तो इस प्रकार से आपके practical के क्वेश्चन पूछे जाते हैं, इजी क्वेश्चंस हैं। अब इसकी कोई पीडीएफ बनाने की जरूरत तो है नहीं क्योंकि ये आपको करके ही हमको दिखाना पड़ेगा। यहाँ तक कि वीडियो अगर अच्छी लगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नया तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और प्रैक्टिस जरूर करेगा, जिससे कि आपको इसी प्रकार के क्वेश्चन पहले से ही करना आ जाए, जिससे कि आपको 2000, 3000 और 4000 रुपये किसी भी इंस्टीट्यूट को ना देना पड़े।
तो इसी प्रकार से आगे क्लासेस आपकी कंटिन्यू चलती रहेंगी M one, M two, M three, M four की। सभी को देखें, शेयर करें और इन्जॉय करें, ठीक है। तो चलिए देखते हैं आज का जो हम practical की हम बात करेंगे वो हम बात करेंगे एम वन आर फाइव की, जो कि हमने ऑलरेडी आपको दो तीन क्लासेस यहाँ पे प्रोवाइड करा दी हैं। तो उसी में से हम कुछ एक नया क्वेश्चन आपके लिए लेके आए जो कि पूछा गया है आपका जुलाई दो हज़ार तेईस के एग्जामिनेशन में। और बच्चे मैसेज कर रहे थे कि सर जो जुलाई में एग्जाम पूछे गए थे नालेट उन क्वेश्चंस को पब्लिक क्यों नहीं करता है। तो देखिए क्वेश्चन रिपीट होते हैं जिस कारण से उसको पब्लिश नहीं किया जाता है, नहीं तो पूरा पेपर वो आउट हो जाएगा। तो देखिए इसमें क्वेश्चन पूछा गया है create a presentation using Impress tool by making minimum five slide about university and do the following task. यानी कि आपको पाँच मिनिमम स्लाइड ऐड करनी है लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस में और ये फॉलोइंग टास्क आपको दिए गए हैं, ये आपको करने हैं। तो देखिए सबसे इजी practical होता है आपका लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस का, क्योंकि इसमें ज़्यादा काम हमको करना ही नहीं होता है, ठीक है। और इस इसी वीडियो में हम आपको बताएंगे कुछ पाँच से दस मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जो आपको पढ़ के जाने हैं लिब्रे ऑफिस से, यानी कि M one R five module में, जो आपके एग्जाम में पूछे जाएंगे। अगर आप इन टॉपिक को कवर करके जाते हैं, आपके पास अभी भी जो है पूरे पूरे छः दिन बचे हुए हैं, अगर आप इन छः दिन में तैयारी कर लेते हैं तो ईजिली आप वहाँ पे कर पाएंगे। तो चलिए देखते हैं। सबसे पहले इसको बनाने के लिए हम इम्प्रेस पे जाएंगे और यहाँ पे टाइप करेंगे इम्प्रेस, तो यहाँ पे इम्प्रेस आ जाएगा। अब वहाँ पे आपको इस प्रकार से इम्प्रेस नहीं मिलेगा, वहाँ पे आपको जब आप लॉगिन करेंगे वहाँ पे बाय डिफ़ॉल्ट आपका इम्प्रेस सॉफ्टवेयर आपके सामने दिया जाएगा जब ये क्वेश्चन वहाँ पे आपको मिलेगा, ठीक है। तो दो क्वेश्चन आपको बेसिकली वहाँ पे करने होते हैं तीन में से, और 40-40 नंबर के आपके क्वेश्चंस होते हैं। उसमें जो पार्ट होते हैं, जैसे कि ऐसे कि यहाँ पे जैसे कि आपको दिखाई दे रहा है ए बी सी डी लिखा है, तो इन्हीं में नॉलेज जो है पाँच पाँच नंबर के ऐसे ऐड कर देता है, ठीक है। तो ये आपके चालीस नंबर का एक क्वेश्चन हो जाता है, इसी को डिवाइड कर देता है इसमें, तो इसी के हिसाब से नंबर मिलते हैं। मान लीजिए आपने ये वाला सही किया, ये गलत किया, तो इसमें पाँच नंबर कट जाते हैं। ऐसे आपका जो है स्टेप मार्किंग होती है। तो चलिए देखते हैं ये क्वेश्चन कैसे सॉल्व किया जाएगा। बहुत ही ईजी और सिंपल सा है। तो टाइटल आपका जो है आपने ओपन कर लिया, वहाँ पे आपको इसी प्रकार से स्क्रीन मिल जाएगी। अब आपको कैसे इसमें करना है वो आपको समझना है। तो यहाँ पे आपकी देखिए स्लाइड्स होती हैं और ये आपका जो है इसका टाइटल को ऐड करने का और यहाँ पे टेक्स्ट को ऐड करने का मेनू होता है। लेकिन इसमें क्या बोला जा रहा है, फाइव मिनिमम फाइव स्लाइड हमको ऐड करनी है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे जाएंगे, राइट क्लिक करेंगे और न्यू पे स्लाइड पे क्लिक कर देंगे, या डुप्लीकेट भी कर सकते हैं आप, लेकिन डुप्लीकेट ना करके न्यू पे क्लिक करिए। इसकी शॉर्टकट की क्या होती है, कंट्रोल एम होती है, ठीक है। तो उससे भी आप कर सकते हैं। हमको कितनी करनी है, पाँच स्लाइड, तो हमने पाँच स्लाइड ओपन कर ली, ठीक है। इसके बाद हम नंबर वन स्लाइड पे आएंगे और यहाँ पे पहला नंबर टास्क हमारा दिया गया, टाइटल जो हमारा रहेगा वो रहेगा टाइटल ऑफ द यूनिवर्सिटी, ठीक है। यूनिवर्सिटी है मान लीजिए कोई, उसका टाइटल हमको यहाँ पे देना है। तो हमने मान लीजिए यहाँ पे लिख दिया, आ, कोई भी नाम आप दे सकते हैं, जैसे कि आप डाल दीजिए यहाँ पे दिल्ली यूनिवर्सिटी, ठीक है, दिल्ली यूनिवर्सिटी हमने यहाँ पे नाम दे दिया। ठीक है, अब यहाँ पे जो है दिल्ली यूनिवर्सिटी आपने नाम दे दिया। आपसे बोला जा सकता है ये जो नाम आपने दिया है ये हमको हर एक स्लाइड में चाहिए, तो हम क्या करेंगे, सिंपल सा इसका जो है कॉपी कर लेंगे, कंट्रोल सी, और यहाँ पे आप पेस्ट कर दीजिए। ठीक है, अगर हर स्लाइड में बोला जाए तो ईजिली सा है, देखिए। ठीक है, हमने इसमें ऐड कर दिया, तो हर स्लाइड में आपका दिल्ली यूनिवर्सिटी शो होगा। उसके बाद है लिस्ट ऑफ द प्रोफेसर, यानी कि उसमें जो प्रोफेसर्स हैं उनकी लिस्ट आपको बनानी है। चार पांच नाम आप दे सकते हैं विद द नंबर लिस्ट का यूज़ करके। तो इसके नीचे आ जाइए, या फिर नेक्स्ट में ना करके आप इसी में कर दीजिए। ऐड टू टेक्स्ट पे क्लिक करेंगे और लिखेंगे यहाँ पे list, list of the professor, P R O F, P R O F E double S O R, ठीक है, प्रोफेसर्स। तो और इसमें हमको क्या करना है, नंबर लिस्ट लगानी है। तो नंबर लिस्ट हम कहाँ से लगाएंगे, तो देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा। ठीक है, यहाँ से आप जाके लिस्ट वगैरह जो है उसको ढूंढ सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे लिस्ट है, यहाँ पे आपको नंबर लिस्ट मिल जाएगी। ठीक है, इस पर क्लिक कर दीजिएगा। तो पहले प्रोफेसर का नाम आप डाल सकते हैं, जैसे कि हमने मान लीजिए राजेश सिंह, कोई भी नाम आप दे दीजिए पाँच। ठीक है, मनोज यादव, मैं कोई भी नाम दे दे रहा हूँ, स्पेलिंग मिस्टेक है तो उसको सही कर लीजिएगा। ठीक है, और हम नाम दे सकते हैं जैसे कि कोमल सिंह। ठीक है, और हम जैसे दे सकते हैं रजत कुमार। तो ये हमने कुछ पांच नाम जो है यहाँ पे हम दे देंगे लिस्ट में आपके प्रोफेसर्स के। ठीक है, और इन लिस्ट को जो है हम कंट्रोल और सेलेक्ट करेंगे और इसको हम कर देंगे पैराग्राफ को लेफ्ट अलाइनमेंट। ठीक है, यहाँ पे आ जाएगा। तो देखिए कुछ इस प्रकार से आपका आ जाएगा। अब इसके अंदर देखिए ये आपको रेड लाइन दिखाई दे रही है, इसको आप लोग इग्नोर करिएगा, इससे कोई इशू नहीं, नंबर इससे नहीं कटेगा क्योंकि ये स्पेलिंग है। आप इस पर राइट क्लिक करके इसको ऐड टू डिक्शनरी कर देंगे तो ये आपकी डिक्शनरी में ये वाला वर्ड सेव हो जाएगा, इसलिए एरर आपकी आती है। ठीक है, तो ये देखिए इस प्रकार से आपको क्रिएट करना था। लिस्ट ऑफ द प्रोफेसर्स जो है वो हमने दिल्ली यूनिवर्सिटी के यहाँ पे नाम डाल दिया। उसके बाद इसको सेव कर देना है, तो आप वहाँ पे वहीं पे आपको सेव का ऑप्शन मिलेगा, आप वहीं से इसको सेव कर सकते हैं, यहाँ पे जाके सेव कर दीजिए। ठीक है, उसके बाद है इंसर्ट अ पिक्चर, कोई एक पिक्चर आपको ऐड करनी है तो हम या तो आप इसी में ऐड कर सकते हैं या फिर आप नेक्स्ट स्लाइड पे जाके और यहाँ पे पिक्चर ऐड कर दीजिए। इंसर्ट पे क्लिक करके यहाँ से आपको वहाँ पे ऑप्शन मिलेगा, वहाँ से आप ऐड करा सकते हैं। अगर वहाँ पे ऑप्शन नहीं है तो आप क्या करिएगा, क्लिप आर्ट का ऑप्शन भी होता है। ठीक है, इंसर्ट पे जाइए, मीडिया पे जाइए और ये देखिए यहाँ पे ऑप्शन होता है गैलरी का। ठीक है, यहाँ पे गैलरी में भी आपको ऑप्शन मिल जाते हैं बहुत सारे। तो यहाँ से आप अगर कोई इमेज निकाल लीजिए। ठीक है, फिलहाल यहाँ पे हो सकता है कि आप आपको यूनिवर्सिटी का जो है इमेज में ना मिले। ठीक है, देखते हैं अगर कुछ स्कूल टाइप का अगर हमारे पास होगा तो हम इसमें ऐड करा देंगे।
अगर नहीं है तो फिर कोई इशू नहीं है, फिर आप जो है वहाँ से ऐड करा दीजिएगा। यहाँ पे बेसिकली इमेज आपसे बोला गया है ऐड कराने के लिए, तो हम इसमें देखिए यूनिवर्सिटी टाइप का कोई इमेज नहीं है, ठीक है, इसमें तो हम जो है अपनी गैलरी से यहीं से ऐड कर लेंगे कोई भी। तो मान लीजिए हमने कोई इमेज ऐड करा लिया ये डेजर्ट का, ठीक है, तो हमने ये एक इमेज यहाँ पे ऐड कर लिया। तो आपको जो वहाँ पे इमेज अवेलेबल हो उसी में से करा सकते हैं। अगर गूगल का ऑप्शन आपको दिया जाए तो वहाँ से ले सकते हैं, नहीं तो फिर आप जो है इमेज कोई भी यहाँ से भी ले सकते हैं। जैसे नेटवर्क वगैरह है, इसमें देखिए बिल्डिंग्स टाइप के इमेजेस हैं, ये आप कुछ भी लगा सकते हैं इस प्रकार से, ठीक है। तो एग्जाम्पल के तौर पर हम आपको बता रहे हैं, वहाँ पे जो सुविधा अवेलेबल होगी आप उसके अनुसार करिएगा। बस इमेज आपको ऐड कर देना है, कोई भी इमेज आप ऐड कर देंगे आपको जो नंबर है मिल जाएगा। इस प्रकार से इमेज हमने ऐड कर दिया इसमें। उसके बाद है क्रिएट ए टेबल, आपको एक टेबल क्रिएट करनी है यूजिंग कोर्स की फ़ीस, उसका ड्यूरेशन क्या है और उसकी क्वालिफिकेशन क्या है, ठीक है। टेबल में हमको क्या है, कोर्स की फ़ीस लगानी है, यानी कि पहला आपको मेनू बनाना है कोर्स फीस नाम से, इस प्रकार से बनेगा आपका, ठीक है। तो तीन कॉलम आपके देखिए बनेंगे, तो पहले में आ जाएगा कोर्स फीस, दूसरा आ जाएगा आपका उसकी ड्यूरेशन और उस लास्ट में आ जाएगा उसकी क्वालिफिकेशन एफ ओ क्यू। तो यहाँ पे आपको इस प्रकार से इसको डिज़ाइन करना है। तो और जैसे कि कोर्स में मान लीजिए हम तीन तीन कोर्स इसमें ऐड कर दे रहे हैं, तीन कोई कोर्स है, तो आप यहाँ पे तीन रो तीन कॉलम आपको लेने हैं, ठीक है, तीन कॉलम और चार रो हमको यहाँ पे लेनी है। तो थ्री इंटू फोर का टेबल हम यहाँ पे डिज़ाइन कर लेते हैं। तो हम नेक्स्ट वाले पे डिज़ाइन करते हैं, यहाँ टेबल पे हम क्लिक करेंगे तो देखिए नंबर ऑफ कॉलम हमको दो देने हैं, सॉरी तीन देने हैं, और हमको जो है इसमें तीन का ही डेटा या चार का डेटा हमको ऐड कराना है। तो इस प्रकार से देखिए टेबल आ जाएगी। इसको थोड़ा सा बड़ा कर लीजिएगा इस प्रकार से। तो पहले वाले में हम क्या देखेंगे, course fees, C O U R S E, course की फ़ीस है। नेक्स्ट वाले में हम दे रहे हैं C O U R S E course duration, या देख लेते हैं क्या चीज़ है। हाँ, कोर्स फीस, ड्यूरेशन और qualification, D U R S T I O N, course duration. Next वाले में हम दे देते हैं कोर्स, या फिर ऐसे लिख दीजिए क्वालिफिकेशन लिख दीजिए, Q U A L I F I C A T I O N, ठीक है। इस प्रकार से हो गया। इन तीनों को देखिए सेलेक्ट करिए और इसको जो अलाइनमेंट आप कर दीजिए कहाँ पे, सेंटर में इसको अलाइनमेंट कर दीजिए और इसको कर दीजिए आप बोल्ड। और इसका जो है कलर वगैरह आप अपने अनुसार जो है चेंज वगैरह कर सकते हैं अगर आप करना चाहें, या इसका बैकग्राउंड कलर चेंज करना चाहें तो वो भी कर सकते हैं, नहीं करना चाहते तो ना भी करें, कोई इशू नहीं है, ठीक है। ये हो गया आपका। इन तीनों को सेलेक्ट करके आप यहाँ से जो है इनका भी कलर आप चेंज कर सकते हैं। तो ये हो गया आपका कोर्स ड्यूरेशन, ठीक है। और भी देखिए बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं इसको चेंजमेंट करने के, आप बीच में लिखना चाहते हो तो यहाँ से बीच में, इस प्रकार से हो गया। अब नेक्स्ट में हमको इसका कोर्स का फीस देना है। तो कोर्स का फीस मान लीजिए है, अब पहले कोर्स का नेम तो इसमें हमने ऐड किया नहीं, तो हम इसी में ऐड कर देंगे। जैसे कि मान लीजिए हमने जो ऐड कर दिया यहाँ पे बी सी ए मान लीजिए बी सी ए है और बी सी ए किसी में हम फ़ीस भी ऐड कर देते हैं। मान लीजिए हमारी जो है एट्टी फाइव थाउजेंड हमारी फ़ीस है तीन साल की, ठीक है, एट्टी फाइव थाउजेंड इसकी फ़ीस है। कोर्स ड्यूरेशन है हमारा थ्री ईयर, ठीक है, थ्री इयर्स का कोर्स है और क्वालिफिकेशन हमारी क्या है, ट्वेल्थ पास, इस प्रकार से आपने लिख दिया। उसके बाद हमने लिख दिया मान लीजिए एम सी ए, जिसकी हमारी फ़ीस है आप डाल सकते हैं दो लाख पचास हज़ार, ठीक है, मान लीजिए दो लाख पचास हज़ार में आपका एम सी ए हो रहा है। और इसकी जो है ईयर ऑफ क्वालिफि तीन साल का ये भी होता है, तीन ईयर्स, ठीक है। और इसमें आप लिख सकते हैं after graduation, G R A D U, या बी सी ए लिख दीजिए यहाँ पे, या ग्रेजुएशन लिख दीजिए। हमने लिख दिया ग्रेजुएशन। और नेक्स्ट हम कोई क्वालिफिकेशन दे देते हैं, जैसे कि मान लीजिए आप यहाँ डाल सकते हैं बी एस सी, ठीक है, बी एस सी का आपका मान लीजिए हो जा रहा है तीस हज़ार में, ठीक है, तीस हज़ार में। और इसमें भी हम डाल देंगे थ्री ईयर और यहाँ पे हम डाल देंगे ट्वेल्थ पास। तो इस प्रकार से देखिए हमने इसकी एक टेबल भी क्रिएट करना सीख लिया। इसको हम सेलेक्ट करेंगे और इसको बीच में करके इसको बोल्ड कर देंगे, ठीक है। और भी इसको बोल्ड कर सकते हैं आप, यहाँ से इसका फॉन्ट भी चेंज करके और इसको भी डार्क कर सकते हैं, ठीक है। अब इसको भी आपको चेंज करना है तो यहाँ पे चले जाएगा, इसका कलर सेलेक्ट कर लीजिएगा यहाँ से, इसको आप ब्लैक करना चाहते हैं ब्लैक कर लीजिएगा और यहाँ से जो है इसका कलर येलो कर लीजिएगा। तो कुछ इस प्रकार से आपकी टेबल क्रिएट हो जाएगी, ठीक है। दिल्ली यूनिवर्सिटी की आपकी देखिए लिस्ट तैयार हो गई। इसके बाद आपसे बोला जा रहा है insert animation of all slide, आपको जो है एनिमेशन ऐड करना है सभी स्लाइड्स में। तो देखिए हमारे पास पांच स्लाइड जो है क्रिएट करने को बोली गई थी, हमारे पास अभी भी दो स्लाइड बची हुई हैं जिसमें कि इसमें कोई भी डेटा नहीं है। तो आप इसको ब्लैंक छोड़ सकते हैं, कोई कोई दिक्कत नहीं है, आप इसको क्लोज कर दीजिएगा इस प्रकार से, तो नंबर आपके नहीं कटेंगे फ़िलहाल, ठीक है। या फिर आप ऐसा कर सकते हैं, ये जो आपका लिस्ट वाला है इसको आप यहाँ पे कर दीजिएगा और यहाँ का डेटा इसमें कर दीजिएगा और इसका इसमें, तो ये क्या होगा, सारी सारे आपकी जो है स्लाइड वो आपकी फिल हो जाएंगे, ठीक है। अब इसमें आपका एनिमेशन बोला बोला जा रहा है, तो सभी स्लाइड पे अगर हमको एनिमेशन लगाना है तो हम क्या करेंगे, देखिए यहाँ से भी आप लगा सकते हैं और स्लाइड पे जाना है, देखिए यहाँ पे ऑप्शन आपको मिलता है, बहुत सारे देखिए इसमें ऑप्शंस होते हैं, तो आपको इसमें ऑप्शन ढूंढना पड़ेगा क्योंकि ये जो है थोड़ा सा डिफरेंट है आपका एम एस ऑफिस से, तो आपका माइक्रोसॉफ्ट से। तो हमको लगाना है इसमें एनिमेशन, तो कैसे लगाएंगे देखिए मैं आपको बता देता हूँ। तो देखिए यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलते हैं राइट साइड में, अगर आप आएंगे तो यहाँ पे आपको मिलेगा स्लाइड ट्रांजिशन का, जो कि जिसकी शॉर्टकट की होती है कंट्रोल ऑल्ट और सिक्स, ठीक है। यहाँ पे भी देखिए ऑप्शन मिल जाएगा आपको स्लाइड ट्रांजिशन वगैरह का, बहुत सारे ऑप्शंस आपको देखने को मिलते हैं, ठीक है। तो यहाँ से भी आप सर्च कर सकते हैं, अगर यहाँ से आपको ना मिले तो सिंपल सा आपको देखिए ऑप्शन यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है।
ये आपको साइड में ऑप्शन दिए जाते हैं और यहाँ पे आपका जो है प्रत्येक स्लाइड पे अगर आपको ट्रांजेक्शन लगाने तो भी लगा सकते हैं। हमको प्रत्येक पे लगाना तो हम यहाँ पे क्लिक करेंगे और इस पे जाएँगे और आप कोई भी देखिए इस प्रकार से एनिमेशन दे सकते हैं और ये सभी अप्लाई फॉर ऑल स्लाइड पे आपको क्लिक कर देना है, ठीक है। अप्लाई फॉर ऑल स्लाइड पे क्लिक कर देंगे, उसके बाद हम इसको रन करा कर देखेंगे। कंट्रोल जेड करते हैं और स्लाइड पे क्लिक करके स्टार्ट फ्रॉम दी स्लाइड, ठीक है। देखिए इस प्रकार से ये हर एक स्लाइड पे आपका ये काम करेगा, ठीक है। ठीक है, तो इस प्रकार से एनिमेशन आपको जो है हर एक स्लाइड पे लगाना था। समझ में आ गया। तो इतना आपको देखिए practical वहाँ पे करना था। अगर अगर सब पे एक एक पे बोला जाए तो आप इस पर क्लिक करिएगा और नीचे वाले पे आइएगा, ऐड पे इफेक्ट पे क्लिक करिएगा। यहाँ पे देखिए बहुत सारे इफेक्ट आपको दिखाई देंगे, कुछ इस प्रकार से भी आप इसमें इफेक्ट को जो है ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो ये है इसका करने का तरीका। तो इसको अगर हम करंट स्लाइड को आपको चला के दिखाएं तो इस पर आप क्लिक करिएगा शिफ्ट और F5, तो देखिए कुछ इस प्रकार से आपका ट्रांजेक्शन बनेगा, ठीक है। तो ऐसा करते हैं आपको समझ में आ गया होगा ये practical कैसे करना है। अब मैं आपको बता देता हूँ इसमें और कौन-कौन से practical आपके बन सकते हैं। तो देखिए लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस में आपसे जो है लगभग इसी प्रकार के क्वेश्चन बनेंगे। आपसे बोला जाएगा एक स्लाइड ऐड करें या एक ही स्लाइड, एक ही स्लाइड में काम करें, उसमें लिस्ट ऐड करें या फिर टेबल ऐड करें, ठीक है। उसके बाद आपका जो है दो स्लाइड में बोला जा सकता है या डुप्लीकेट करने को बोला जा सकता है, तो यहीं से आप इस स्लाइड को डुप्लीकेट कर लीजिए, ठीक है। देखिए सेम स्लाइड बन जाएगी। इसी में एक क्वेश्चन आपका बनता है जो कि कुछ इस प्रकार से होता है। आपसे यहाँ बोला जा सकता है कि आपको इसमें क्या करना है, यहाँ से देखिए और भी आप जो मेन्यूज़ हैं इसके ऐड करा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे आपको और भी मेनू के ऑप्शन मिलते हैं, जैसे कि यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। यहाँ से आप जाके कंट्रोल ऑल्ट ए दबा के यहाँ से जैसे ये टेक्स्ट वाला ऑप्शन आ रहा है, या इसी को आप कॉपी करके पेस्ट भी करा सकते हैं। तो और इसके अंदर अगर मान लीजिए आपसे बोला जाए कि आपको ऐड करना है कोई बार ऐड करना है, यानी कि आपको कोई लिस्ट क्रिएट करके उसके अंदर आपको बार ऐड करना है, तो कैसे आप कर सकते हैं। देखिए बहुत ही सिंपल सा, इसको हम डिलीट करते हैं और इंसर्ट पे जाइएगा, टेबल आपको बनानी पड़ेगी पहले उसके लिए। तो दो कॉलम ये है हमारे पास और ये हमारे पास देखिए चार रो है, तो इसमें हम कोई आइटम डाल देते हैं, आइटम्स, ठीक है, आइटम्स और आइटम्स का जो है उसका प्राइस, यानी या, या फिर सेल्स डाल सकते हैं, कितना सेल्स हमारी हुई है। तो आइटम में जैसे कि हमारा पूछा जा सकता है कीबोर्ड है, ठीक है, माउस है, ये आपका पूछा गया था इसलिए मैं बता रहा हूँ, ठीक है, या प्रिंटर है, इस प्रकार से। और कीबोर्ड हमारे जो है 2500 का सेल्स हुआ है, ये हमारा 3500 का हुआ है, ये हमारा 4500 का हुआ है, इस प्रकार से हो गया। इन सभी को सेलेक्ट कर लीजिए, ठीक है। यहाँ से इसका फॉर्मेट वगैरह आप चेंज कर सकते हैं, अलाइनमेंट कर सकते हैं सेंटर में या जहाँ भी आप जैसे करना चाहें इस प्रकार से। और इसी पे इसी पे क्लिक करके अब इसका जो आपको है टेबल को हमको कन्वर्ट कर देना है किसी भी चार्ट में। तो आप जाइएगा इंसर्ट पे, यहाँ पे चार्ट का ऑप्शन मिलेगा आपको और यहाँ से आपसे बोला जाएगा चार्ट को क्रिएट करने के लिए। तो चार्ट में वो बोल सकता है, बहुत सारे चार्ट अवेलेबल होते हैं। तो जैसे कि बार चार्ट बोला गया तो बार चार्ट को क्लिक कर लीजिएगा, बार चार्ट आपका इसमें ऐड हो जाएगा। ठीक है, तो इस प्रकार से देखिए इसमें काम होता है। तो ये चार्ट आपने ऐड कर लिया और इसको यहाँ पे आप ऐड करा सकते हैं या नेक्स्ट रो में भी आप इसको ले जा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो इस प्रकार से देखिए आपसे जो है इसमें काम करने होते हैं। तो लिब्रे ऑफिस इम्प्रेस से जो क्वेश्चन आएंगे वो आपके स्लाइड संबंधित क्वेश्चन पूछे जाएंगे। मैं आपको अवगत करा देता हूँ, पूरे बता देता हूँ क्या उन कौन से क्वेश्चन बनेंगे। आपसे दो या चार से या पाँच स्लाइड आपको ऐड करने को बोला जाएगा, उसमें से टाइटल आपको लगाना रहेगा, टेबल आपको बनाने को आ सकता है, टेबल के साथ साथ ये आपके जो चार्ट है ये लगाने को आ सकता है, सभी स्लाइड्स पे एनिमेशन लगाने को बोला जा सकता है या पर्टिकुलर किसी एक इमेज पे आपको जो है ट्रांजैक्शन लगाने को बोला जा सकता है। तो आप इजीली इसको कर सकते हैं। सभी तरह का जो पैटर्न है मैंने आपको इसमें समझा दिया है। अब इसी में हम बात करें जो आपका लिब्रे ऑफिस राइटर है उसमें आपके किस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं तो उसको भी हम आपको बता देते हैं। तो देखिए लिब्रे ऑफिस राइटर में जो आपके क्वेश्चन बनेंगे वो कुछ इस प्रकार से बनेंगे। आपसे बोला जाएगा कोई पैराग्राफ आपका मिलेगा इस प्रकार से, यहाँ पे पैराग्राफ लिखा रहेगा और आपसे बोलेगा उस उसका फ़ॉन्ट का साइज चेंज करिए, तो आप यहाँ पे जाके उसका फ़ॉन्ट का साइज चेंज कर दीजिएगा। आपसे बोला जाएगा उस पैराग्राफ की स्टाइल चेंज करिए, तो यहाँ पे चले जाएगा, उसकी स्टाइल आप चेंज कर सकते हैं। आपसे बोला जाएगा उसका फ़ॉन्ट का साइज चेंज करना है, तो यहाँ से फ़ॉन्ट का साइज चेंज कर लीजिएगा। बोल्ड बोला जाएगा तो बोल्ड पे क्लिक करिएगा, इटैलिक बोला जाएगा तो इटैलिक पे क्लिक करिएगा, अंडरलाइन बोला जाएगा तो अंडरलाइन पे क्लिक करिएगा। अगर बोला जाए किसी टेक्स्ट में कलर कलर फिल करना है तो यहाँ से आप कलर फिल कर सकते हैं। ठीक है, इतनी ही चीज़ें आपसे बोली जाती हैं। उसके बाद आपसे बोला जाता है यहाँ पे हेडर लगाना है। हेडर में जो है आपको टाइम और डेट ऐड करना है या फिर उसमें नंबरिंग करनी है। फुटर जो नीचे होता है उसमें नंबरिंग करनी है या फिर एंड नोट लगाना है या फुट नोट लगाना है। ठीक है, इस प्रकार से बोला जाता है। तो उसके लिए आपको सिर्फ और सिर्फ इंसर्ट मेन्यू पे जाना है। यहाँ पे आपका देखिए पेज नंबर का ऑप्शन मिलता है, यहाँ से आप पेज नंबर ऐड कर सकते हैं। और इसी में आप आएंगे फील्ड में जाएंगे तो यहाँ पे पेज काउंट है, डेट है, टाइम है, तो ये भी आप ईजिली यहाँ से इंपोर्ट करा के लगा सकते हैं। ठीक है, उसके बाद है यहाँ पे एंड नोट है, फुट नोट है, तो उसका भी आप यहीं से देखिए इस्तेमाल कर सकते हैं। यहाँ पे चले जाइएगा हेडर और फुटर में आप यहाँ हेडर फुटर लगा सकते हैं फील्ड में जाके। और अगर कोई चीज़ बोली जाए, बेसिकली यही चीज़ बोली जाती है, इससे ज़्यादा आपको नॉलेज नहीं देता है। और यहाँ पे आपको फुट नोट और एंड नोट का ऑप्शन मिल जाता है। ठीक है, इतनी चीज़ आपसे करवाई जाती है आपका। और उसके बाद जो अगर कोई चीज़ कराई जाएगी इसमें तो आपसे इमेज इंसर्ट करा लेगा, तो यहाँ से आप इमेज इंसर्ट करा लीजिएगा, सिंपल सा इमेज आ जाएगा आपका।
और इमेज के बाद अगर कोई चीज़ बोली जाएगी तो आपसे फिर शेप के बारे में बोला जाएगा। यहाँ पे जो शेप्स आपने दिए गए इसका शेप का यूज़ करके आपसे बोला जाएगा कि आप इसमें कोई डिज़ाइन बनाएं या फिर आप कोई इसमें पैम्पलेट बनाएं या बैनर बनाएं या फिर बिजनेस कार्ड बनाएं, ठीक है। तो ये आपका एक क्वेश्चन आता है, ये भी मैंने आपको करके दिखाया है प्रीवियस ईयर्स के प्रैक्टिकल्स में, ठीक है। तो ये भी आप लोग कर लीजिएगा, सिंपल सा है। उसके बाद आपसे बोला जाएगा, ये तो हो गया, इसके अलावा आपसे बोला जा सकता है क्या चीज़ कि आपको कोई इंसर्ट पे जाइए और टेबल को इंसर्ट कराना है, आपको टेबल मेनू में जाके इंसर्ट कराना है टेबल को, और उस टेबल में कोई डेटा आपको फिलअप करना है। तो आप इस प्रकार से टेबल को इंसर्ट करा के भी इसमें डेटा को फिल कर सकते हैं। इस प्रकार से बहुत ही सिंपल सा है जो आपको पहले बताया जा चुका है, ठीक है। टेबल को इंसर्ट करा के मान लीजिए किसी टेबल को मर्ज करना है, डिलीट करना है, तो यहाँ पे देखिए बढ़ाने का ऑप्शन होता है, घटाने का ऑप्शन होता है, यहाँ से आप घटा बढ़ा सकते हैं किसी भी टेबल को, ठीक है। बहुत ही ईजी सिंपल सा काम है। उसके बाद अगर बोला जाए तो टेबल आपको फिल करने के बाद इसी में इस टेबल का जो है चार्ट बनाने को ही बोला जा सकता है, तो आप यहाँ पे जाके इसका चार्ट भी क्रिएट कर सकते हैं। तो कैसा भी चार्ट बोला जाए यहाँ पे आप चले जाइए, जैसे कि पाई चार्ट बोला जाए तो पाई चार्ट यहाँ पे लगा लीजिए, यहाँ पे पाई चार्ट आ जाएगा। अब देखिए इसमें कोई डेटा में डिटेल है नहीं, इसलिए पाई चार्ट आपका शो नहीं हो रहा है, ठीक है। उसके बाद आपका इसमें बोला जाएगा, अगर बोला जाएगा तो बेसिकली इतना ही रहता है। लास्ट जो क्वेश्चन आपका बनेगा वो बनेगा आपका टेबल मेनू, सॉरी ये आपका जो है टूल मेनू में जाके मेल मर्ज विजार्ड का एक क्वेश्चन बनता है, ठीक है। ये बहुत लास्ट में अगर आपका पूछा जाएगा तो पूछा जाएगा, वरना ये पूछा नहीं जाएगा, लेकिन इंपॉर्टेंट है। मेल मर्ज का क्वेश्चन आपको चैनल पर सॉल्व कराया गया है। सिंपल सा है, आपको एक, एक एंट्री करनी है पहले, उसके बाद जो है नेक्स्ट पे क्लिक कर देना है। आपको लेटर लिखना है तो लेटर पे क्लिक करिए और इस प्रकार से कोई भी एक फॉर्मेट आप सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए ऑलरेडी हमारे पास एक बना हुआ है, ठीक है, उस पर आप क्लिक करके इसकी एंट्री करा सकते हैं। तो इस प्रकार से यहाँ पे इसकी एंट्री आ जाएगी। तो इसका पूरा प्रोसीजर मैंने बताया है प्रीवियस की वीडियोस में, प्लेलिस्ट में आप चले जाइएगा, मैं दोबारा से नहीं बता रहा हूँ इसमें। और होम पे आप क्लिक करिएगा, यहाँ पे एम वन की जो वीडियोज़ हैं उसमें आपको पूरा पूरा सोल्यूशन लिब्रे ऑफिस का बताया गया है, कैसे आपको मेल मर्ज बनाना है, ठीक है। इस प्लेलिस्ट में देख लीजिएगा, वो वीडियोस मिल जाएंगी। तो यही आपके जो क्वेश्चंस हैं एम वन आर फाइव में पूछे जाएंगे। तो लिब्रे ऑफिस का मैंने बता दिया, अब मैं आपको थोड़ा सा कल्क का बता देता हूँ। तो देखिए कल्क में जो क्वेश्चन बनेंगे वो किस प्रकार से बनेंगे, दो या चार फॉर्मूले हैं उस पर ही नॉलेज आपका जो है क्वेश्चन आपको देता है। तो ये आपका लिब्रे ऑफिस कल्क है, ठीक है। और इसमें जो क्वेश्चन बनेंगे, जैसे कि मान लीजिए आपको इसमें दे दिया जाएगा, इसमें आपको कोई सीट दे दी जाएगी और यहाँ पे आपसे बोला जाएगा कि आपको इसमें सम करना है। तो आप जैसे कोई मार्कशीट है तो इसमें आप उसका डेटा यहाँ पे फिल कर दीजिए, उसके सब्जेक्ट फिल कर दीजिए। लास्ट में जो टोटल का ऑप्शन आएगा तो यहाँ पे आपको ऑटो सम का ऑप्शन का मिलता है, यहाँ पे जाके फॉर्मूले से इसकी फॉर्मूला लगा, लगा के आप उसको सम कर सकते हैं, ठीक है। या फिर आपसे बोला जाए उसको उसका परसेंटेज निकालना है तो परसेंटेज निकाल सकते हैं, ठीक है। सारे ऑप्शन आपको यहाँ पे मिलते हैं, ठीक है। तो बहुत ही ईजी है, सिंपल सा है। देखिए यहाँ पे आपको सम का ऑप्शन मिल जाएगा, एवरेज, मिनिमम, काउंट, ये सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। तो इक्वल टू के साथ आप उसको यूज़ कर पाएंगे। तो बहुत ही ईजी है, सिंपल सा है, सारा चीज़ मैंने बताया हुआ है इसमें, और इससे ज़्यादा क्वेश्चन नहीं आते हैं। तो इन टेबल में ही आपके क्वेश्चन आएंगे। सम का होगा या कंकैटिनेट फंक्शन का हो जाएगा, या फिर डेटा सीरीज फिल करना होगा इसमें, ठीक है, या फिर कंडीशनल स्टेटमेंट का यूज़ करना होगा, या फिर आपसे फ़िल्टर कराने को बोल देगा कोई डेटा को फिल्टर कराना, या फिर सॉर्टिंग कराना है, सॉर्ट कराना डेटा को असेंडिंग या डिसेंडिंग ऑर्डर में। तो इसी प्रकार के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे एक्सेल में। तो आशा करते हैं अब आपको सारे क्वेश्चन की डाउट क्लियर हो गई होगी, किस प्रकार के क्वेश्चन आएंगे, किस टॉपिक से आएंगे, सारे मैंने बता दिए हैं। इसको आप प्रैक्टिस करके जाइए, आपका पेपर हो जाएगा। कोई डाउट हो तो आप WhatsApp पे मैसेज कर सकते हैं। अगर आपको पीडीएफ नोट परचेज़ करनी है इसकी तो पीडीएफ नोट मिल जाएगी, लेकिन ये जो practical वाला विषय है आपको practical करके जाना पड़ेगा।